नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको ज़ोर मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। ज़ोर फिल्म, ज़ोर अनुवाद ताकत, विवेक कुमार द्वारा निर्मित और संगीत सिवन द्वारा निर्देशित उन्नीस सौ अट्ठानवे की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन फिल्म है। इसमें Sunny Deol, Sushmita Sen, मिलिंद गुनाजी और ओमपुरी हैं। तेरह फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे को नाटकीय रूप से रिलीज हुई। यह एक व्यावसायिक विफलता थी। निर्देशक संगीत सिवन द्वारा लिखित एन महाराजन, कहानी पटकथा संजय मासूम, संवाद द्वारा निर्मित विवेक कुमार, अभिनीत Sunny Deol, Sushmita Sen, मिलिंद गुनाजी, ओमपुरी, छायांकन जीवा द्वारा संपादित ए श्रीकर प्रसाद, संगीत दिया है गाने Aghosh band, background score Vidyasagar, production company Vicky films द्वारा वितरित ईरोज एंटरटेनमेंट। रिलीज की तारीख तेरह फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे, भारत। कार्यकारी समय एक सौ पचपन मिनट। देश भारत, भाषा हिंदी। बॉक्स ऑफिस पंद्रह करोड़, दो हज़ार बीस में सत्तावन करोड़ या यूएस डॉलर सात पॉइंट दो मिलियन के बराबर। कथानक जोर निर्दोष लोगों को माफिया और राजनेताओं द्वारा लक्षित किया जा रहा है ताकि उन्हें आतंकवादी बना दिया जा सके। अर्जुन Sunny Deol एक photo journalist police commissioner Anupam Kher का इकलौता बेटा है और अपनी माँ, छोटी बहन और दादी के साथ खुश है। वह आरती Sushmita Sen से मिलता है, जो एक छोटे दैनिक में एक लो प्रोफाइल रिपोर्टर है जो एक प्रसिद्ध रिपोर्टर के रूप में नाम बनाना चाहती है और दोनों प्यार में पड़ जाते हैं। दोनों शादी करने का फैसला करते हैं, लेकिन एक समस्या है। अर्जुन आरती से कहता है कि उन्हें शादी करने से पहले अपने करीबी दोस्त इकबाल मिलिंद गुनाजी को, जो एक पूर्व सेना कप्तान विस्फोटक विशेषज्ञ से अनुमोदन की प्रतीक्षा करनी होगी। इस बीच अर्जुन के पिता पर एक अज्ञात आतंकवादी को छोड़ देने और देशद्रोही घोषित करने का आरोप लगाया जाता है। अर्जुन की बहन की सगाई के दौरान इकबाल भी अर्जुन के घर पर मौजूद था, जबकि पुलिस कमिश्नर को गिरफ्तार कर रही थी।
अर्जुन जानता है कि यह उसके पिता के खिलाफ एक साजिश है और वह लापता आतंकवादी को खोजने और अपने पिता की गरिमा को बहाल करने की साजिश के पीछे के लोगों को पकड़ने के लिए निकल पड़ता है। इस बीच इकबाल बिना किसी सुराग के अर्जुन का घर छोड़ देता है। इससे अर्जुन को इकबाल पर शक होता है और वह कश्मीर चला जाता है। वह वहाँ एक आतंकवादी हमले से बच गया और उसने पाया कि इकबाल उस समूह का नेता है जिसने उस पर हमला किया था। इकबाल अर्जुन को बताता है कि वह एक देशभक्त आर्मी कैप्टन से आतंकवादी क्यों बना। इकबाल का एक परिवार और पत्नी थी जिसे वह किसी भी चीज़ से ज़्यादा प्यार करता था। हालांकि उसने उन्हें अपने गांव में एक सांप्रदायिक दंगे में खो दिया और एक सांप्रदायिक नेता शाह आलम ओमपुरी उसे सैकड़ों युवाओं के साथ ले गया ताकि उन्हें नष्ट करने वाले लोगों के खिलाफ लड़ने के लिए तैयार किया जा सके। उनका गांव धीरे धीरे इकबाल देशद्रोही और अंततः एक आतंकवादी समूह का नेता बन जाता है। इकबाल की कहानी सुनने के बाद अर्जुन ने उसे समझाया कि यह सब इकबाल को आतंकवादी बनाने की साजिश है, क्योंकि वह भारतीय सेना में सेवारत विस्फोटकों का विशेषज्ञ था और अपने देश और अपने लोगों को नष्ट करने के लिए विस्फोटक बनाने के लिए अपने कौशल का उपयोग करने के लिए इकबाल अंत में अर्जुन को मदद की पेशकश में समझता है और स्वीकार करता है। यह सुनने के बाद कि इकबाल ने उसे छोड़ दिया है, शाह आलम ने अपने अपराध साथी स्वामी जी को सूचित किया। स्वामी जी अजय के घर जाते हैं और चुप न रहने पर उसके परिवार को ख़त्म करने की धमकी देते हैं। स्वामी और आलम भी इकबाल को मारने के लिए उसकी तलाश कर रहे हैं क्योंकि वह उनके खिलाफ सबूत बनने जा रहा है। अंत में जब कमिश्नर को अपराधी घोषित किया जाने वाला होता है, अर्जुन बहुत खून खराबे के बाद इकबाल को अदालत में लाता है। अर्जुन न्यायाधीश को स्पष्ट करता है कि यह स्वामी जी और आलम जैसे लोग हैं जो असली देशद्रोही हैं, जो इकबाल जैसे निर्दोष लोगों में से आतंकवादी पैदा करते हैं। इकबाल आलम और स्वामी जी के खिलाफ उसे सबूत देता है। इस प्रकार अदालत इकबाल और आयुक्त को निर्दोष घोषित करती है और उन्हें रिहा कर देती है। आलम को गिरफ्तार कर लिया गया। हालांकि स्वामी जी ने यह कहते हुए देने से इनकार कर दिया कि अगर उन्हें गिरफ्तार किया गया तो उनके अनुयायी हंगामा करेंगे। हालांकि अर्जुन ने अपने मीडिया मित्रों की मदद से एक राष्ट्रीय चैनल पर अदालत की पूरी कार्रवाई का सीधा प्रसारण किया, इसलिए स्वामी जी का खुलासा किया उनके अनुयायियों के लिए वास्तविक प्रकृति। उनके अपने अनुयायियों ने उन्हें पीट पीट कर मार डाला। अर्जुन ने अपने पिता का गौरव लौटाकर अपना मिशन पूरा किया। ढालना Sunny Deol अर्जुन यू के सिंह के रूप में, सुष्मिता सेन आरती के रूप में, मिलिंद गुनाजी इकबाल खान के रूप में।
ओमपुरी शाह आलम के रूप में, मोहन आगाशे स्वामी सत्यानंद के रूप में, गोविंद नामदेव केंद्रीय मंत्री के रूप में, अनुपम खेर पुलिस कमिश्नर उदय सिंह के रूप में, दीना पाठक अर्जुन दादी के रूप में, लक्ष्मीकांत बेंद्रे के रूप लक्ष्मीकांत बेंद्रे, बीरू कृष्णन, टीकू तलसानिया अखबार के संपादक के रूप में। गीत संगीत सभी गाने आनंद बख्शी के गीतों के साथ आगोश बैंड द्वारा रचित हैं। गाना नंबर एक मैं कुड़ी अनजानी, इस गाने के गायकार हेमा सरदेसाई हैं और इस गाने के गीतकार आनंद बख्शी हैं। गाना नंबर दो तेरे प्यार में, इस गाने के गायकार शंकर महादेवन और हेमा सरदेसाई हैं और इस गाने को आनंद बख्शी ने लिखा है। गाना नंबर तीन पहली पहली बार, इस गाने के गायकार अनुराधा श्री राम और गोपाल राय हैं और इस गाने के गीतकार महबूब हैं। गाना नंबर चार कोई देख रहा, इस गाने के गायकार उदित नारायण और कविता कृष्णमूर्ति हैं और इस गाने के गीतकार रविंदर लाल रावल हैं। गाना नंबर पाँच जोर देखो, इस गाने के गायकार गोपाल राय हैं और इस गाने के गीतकार शालीन शर्मा हैं। गाना नंबर छः गम ना करो, इस गाने के गायकार सोनू निगम और कविता कृष्णमूर्ति हैं और इस गाने के गीतकार आनंद बख्शी हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको ज़ोर मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। ज़ोर फिल्म ज़ोर अनुवाद ताकत विवेक कुमार द्वारा निर्मित और संगीत सिवन द्वारा निर्देशित उन्नीस सौ अट्ठानवे की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन फिल्म है। इसमें Sunny Deol, Sushmita Sen, मिलिंद गुनाजी और ओमपुरी हैं। तेरह फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे को नाटकीय रूप से रिलीज हुई। यह एक व्यावसायिक विफलता थी। निर्देशक संगीत सिवन, द्वारा लिखित एन महाराजन, कहानी पटकथा संजय मासूम, संवाद द्वारा निर्मित विवेक कुमार, अभिनीत Sunny Deol, Sushmita Sen, मिलिंद गुनाजी, ओमपुरी, छायांकन जीवा द्वारा संपादित ए श्रीकर प्रसाद, संगीत दिया है गाने Aghosh band, background score Vidyasagar, production company Vicky films द्वारा वितरित ईरोज एंटरटेनमेंट। रिलीज की तारीख तेरह फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे, भारत। कार्यकारी समय एक सौ पचपन मिनट। देश भारत, भाषा हिंदी। बॉक्स ऑफिस पंद्रह करोड़, 2020 में सत्तावन करोड़ या यूएस डॉलर सात पॉइंट दो मिलियन के बराबर। कथानक जोर निर्दोष लोगों को माफिया और राजनेताओं द्वारा लक्षित किया जा रहा है ताकि उन्हें आतंकवादी बना दिया जा सके। अर्जुन Sunny Deol एक photo journalist police commissioner Anupam Kher का इकलौता बेटा है और अपनी माँ, छोटी बहन और दादी के साथ खुश है। वह आरती सुष्मिता सेन से मिलता है, जो एक छोटे दैनिक में एक लो प्रोफाइल रिपोर्टर है जो एक प्रसिद्ध रिपोर्टर के रूप में नाम बनाना चाहती है और दोनों प्यार में पड़ जाते हैं। दोनों शादी करने का फैसला करते हैं, लेकिन एक समस्या है। अर्जुन आरती से कहता है कि उन्हें शादी करने से पहले अपने करीबी दोस्त इकबाल मिलिंद गुनाजी को, जो एक पूर्व सेना कप्तान विस्फोटक विशेषज्ञ से अनुमोदन की प्रतीक्षा करनी होगी। इस बीच अर्जुन के पिता पर एक अज्ञात आतंकवादी को छोड़ देने और देशद्रोही घोषित करने का आरोप लगाया जाता है। अर्जुन की बहन की सगाई के दौरान इकबाल भी अर्जुन के घर पर मौजूद था, जबकि पुलिस कमिश्नर को गिरफ्तार कर रही थी। अर्जुन जानता है कि यह उसके पिता के खिलाफ एक साजिश है और वह लापता आतंकवादी को खोजने और अपने पिता की गरिमा को बहाल करने की साजिश के पीछे के लोगों को पकड़ने के लिए निकल पड़ता है। इस बीच इकबाल बिना किसी सुराग के अर्जुन का घर छोड़ देता है। इससे अर्जुन को इकबाल पर शक होता है और वह कश्मीर चला जाता है। वह वहाँ एक आतंकवादी हमले से बच गया और उसने पाया कि इकबाल उस समूह का नेता है जिसने उस पर हमला किया था। इकबाल अर्जुन को बताता है कि वह एक देशभक्त आर्मी कैप्टन से आतंकवादी क्यों बना। इकबाल का एक परिवार और पत्नी थी जिसे वह किसी भी चीज़ से ज़्यादा प्यार करता था। हालांकि उसने उन्हें अपने गांव में एक सांप्रदायिक दंगे में खो दिया और एक सांप्रदायिक नेता शाह आलम ओमपुरी उसे सैकड़ों युवाओं के साथ ले गया ताकि उन्हें नष्ट करने वाले लोगों के खिलाफ लड़ने के लिए तैयार किया जा सके। उनका गांव धीरे धीरे इकबाल देशद्रोही और अंततः एक आतंकवादी समूह का नेता बन जाता है।
इकबाल की कहानी सुनने के बाद अर्जुन ने उसे समझाया कि यह सब इकबाल को आतंकवादी बनाने की साजिश है, क्योंकि वह भारतीय सेना में सेवारत विस्फोटकों का विशेषज्ञ था और अपने देश और अपने लोगों को नष्ट करने के लिए विस्फोटक बनाने के लिए अपने कौशल का उपयोग करने के लिए इकबाल अंत में अर्जुन को मदद की पेशकश में समझता है और स्वीकार करता है। यह सुनने के बाद कि इकबाल ने उसे छोड़ दिया है, शाह आलम ने अपने अपराध साथी स्वामी जी को सूचित किया। स्वामी जी अजय के घर जाते हैं और चुप ना रहने पर उसके परिवार को ख़त्म करने की धमकी देते हैं। स्वामी और आलम भी इकबाल को मारने के लिए उसकी तलाश कर रहे हैं, क्योंकि वह उनके खिलाफ सबूत बनने जा रहा है। अंत में जब कमिश्नर को अपराधी घोषित किया जाने वाला होता है, अर्जुन बहुत खून खराबे के बाद इकबाल को अदालत में लाता है। अर्जुन न्यायाधीश को स्पष्ट करता है कि यह स्वामी जी और आलम जैसे लोग हैं जो असली देशद्रोही हैं, जो इकबाल जैसे निर्दोष लोगों में से आतंकवादी पैदा करते हैं। इकबाल आलम और स्वामी जी के खिलाफ उसे सबूत देता है। इस प्रकार अदालत इकबाल और आयुक्त को निर्दोष घोषित करती है और उन्हें रिहा कर देती है। आलम को गिरफ्तार कर लिया गया। हालांकि स्वामी जी ने यह कहते हुए देने से इनकार कर दिया कि अगर उन्हें गिरफ्तार किया गया तो उनके अनुयायी हंगामा करेंगे। हालांकि अर्जुन ने अपने मीडिया मित्रों की मदद से एक राष्ट्रीय चैनल पर अदालत की पूरी कार्रवाई का सीधा प्रसारण किया, इसलिए स्वामी जी का खुलासा किया उनके अनुयायियों के लिए वास्तविक प्रकृति। उनके अपने अनुयायियों ने उन्हें पीट पीट कर मार डाला। अर्जुन ने अपने पिता का गौरव लौटाकर अपना मिशन पूरा किया। ढालना Sunny Deol अर्जुन यू के सिंह के रूप में, सुष्मिता सेन आरती के रूप में, मिलिंद गुनाजी इकबाल खान के रूप में, ओमपुरी शाह आलम के रूप में, मोहन आगाशे स्वामी सत्यानंद के रूप में, गोविंद नामदेव केंद्रीय मंत्री के रूप में, अनुपम खेर पुलिस कमिश्नर उदय सिंह के रूप में, दीना पाठक अर्जुन दादी के रूप में, लक्ष्मीकांत बेंद्रे के रूप लक्ष्मीकांत बेंद्रे, बीरू कृष्णन, टीकू तलसानिया अखबार के संपादक के रूप में। गीत संगीत सभी गाने आनंद बख्शी के गीतों के साथ आगोश बैंड द्वारा रचित हैं। गाना नंबर एक मैं कुड़ी अनजानी, इस गाने के गायकार हेमा सरदेसाई हैं और इस गाने के गीतकार आनंद बख्शी हैं। गाना नंबर दो तेरे प्यार में, इस गाने के गायकार शंकर महादेवन और हेमा सरदेसाई हैं और इस गाने को आनंद बख्शी ने लिखा है। गाना नंबर तीन पहली पहली बार, इस गाने के गायकार अनुराधा श्रीराम और गोपाल राय हैं।
और इस गाने के गीतकार महबूब हैं। गाना नंबर चार, कोई देख रहा, इस गाने के गायकार उदित नारायण और कविता कृष्णमूर्ति हैं और इस गाने के गीतकार रविंद्र लाल रावल हैं। गाना नंबर पाँच, जोर देखो, इस गाने के गायकार गोपाल राय हैं और इस गाने के गीतकार शालीन शर्मा हैं। गाना नंबर छः, गम ना करो, इस गाने के गायकार सोनू निगम और कविता कृष्णमूर्ति हैं और इस गाने के गीतकार आनंद बख्शी हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको ज़ोर मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। ज़ोर फिल्म, ज़ोर अनुवाद ताकत, विवेक कुमार द्वारा निर्मित और संगीत सिवन द्वारा निर्देशित उन्नीस सौ अट्ठानवे की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन फिल्म है। इसमें Sunny Deol, Sushmita Sen, मिलिंद गुनाजी और ओमपुरी हैं। तेरह फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे को नाटकीय रूप से रिलीज हुई। यह एक व्यावसायिक विफलता थी। निर्देशक संगीत सिवन द्वारा लिखित एन महाराजन, कहानी पटकथा संजय मासूम, संवाद द्वारा निर्मित विवेक कुमार, अभिनीत Sunny Deol, Sushmita Sen, मिलिंद गुनाजी, ओमपुरी, छायांकन जीवा द्वारा संपादित ए श्रीकर प्रसाद, संगीत दिया है गाने Aghosh band, background score Vidyasagar, production company Vicky films द्वारा वितरित ईरोज एंटरटेनमेंट। रिलीज की तारीख तेरह फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे, भारत। कार्यकारी समय एक सौ पचपन मिनट। देश भारत, भाषा हिंदी। बॉक्स ऑफिस पंद्रह करोड़, दो हज़ार बीस में सत्तावन करोड़ या यूएस डॉलर सात पॉइंट दो मिलियन के बराबर। कथानक जोर निर्दोष लोगों को माफिया और राजनेताओं द्वारा लक्षित किया जा रहा है ताकि उन्हें आतंकवादी बना दिया जा सके। अर्जुन Sunny Deol एक photo journalist police commissioner Anupam Kher का इकलौता बेटा है और अपनी माँ, छोटी बहन और दादी के साथ खुश है। वह आरती Sushmita Sen से मिलता है, जो एक छोटे दैनिक में एक लो प्रोफाइल रिपोर्टर है जो एक प्रसिद्ध रिपोर्टर के रूप में नाम बनाना चाहती है और दोनों प्यार में पड़ जाते हैं।
दोनों शादी करने का फैसला करते हैं, लेकिन एक समस्या है। अर्जुन आरती से कहता है कि उन्हें शादी करने से पहले अपने करीबी दोस्त इकबाल मिलिंद गुनाजी को, जो एक पूर्व सेना कप्तान विस्फोटक विशेषज्ञ से अनुमोदन की प्रतीक्षा करनी होगी। इस बीच अर्जुन के पिता पर एक अज्ञात आतंकवादी को छोड़ देने और देशद्रोही घोषित करने का आरोप लगाया जाता है। अर्जुन की बहन की सगाई के दौरान इकबाल भी अर्जुन के घर पर मौजूद था, जबकि पुलिस कमिश्नर को गिरफ्तार कर रही थी। अर्जुन जानता है कि यह उसके पिता के खिलाफ एक साजिश है और वह लापता आतंकवादी को खोजने और अपने पिता की गरिमा को बहाल करने की साजिश के पीछे के लोगों को पकड़ने के लिए निकल पड़ता है। इस बीच इकबाल बिना किसी सुराग के अर्जुन का घर छोड़ देता है। इससे अर्जुन को इकबाल पर शक होता है और वह कश्मीर चला जाता है। वह वहाँ एक आतंकवादी हमले से बच गया और उसने पाया कि इकबाल उस समूह का नेता है जिसने उस पर हमला किया था। इकबाल अर्जुन को बताता है कि वह एक देशभक्त आर्मी कैप्टन से आतंकवादी क्यों बना। इकबाल का एक परिवार और पत्नी थी जिसे वह किसी भी चीज़ से ज़्यादा प्यार करता था। हालांकि उसने उन्हें अपने गांव में एक सांप्रदायिक दंगे में खो दिया और एक सांप्रदायिक नेता शाह आलम ओमपुरी उसे सैकड़ों युवाओं के साथ ले गया ताकि उन्हें नष्ट करने वाले लोगों के खिलाफ लड़ने के लिए तैयार किया जा सके। उनका गांव धीरे धीरे इकबाल देशद्रोही और अंततः एक आतंकवादी समूह का नेता बन जाता है। इकबाल की कहानी सुनने के बाद अर्जुन ने उसे समझाया कि यह सब इकबाल को आतंकवादी बनाने की साजिश है, क्योंकि वह भारतीय सेना में सेवारत विस्फोटकों का विशेषज्ञ था और अपने देश और अपने लोगों को नष्ट करने के लिए विस्फोटक बनाने के लिए अपने कौशल का उपयोग करने के लिए इकबाल अंत में अर्जुन को मदद की पेशकश में समझता है और स्वीकार करता है। यह सुनने के बाद कि इकबाल ने उसे छोड़ दिया है, शाह आलम ने अपने अपराध साथी स्वामी जी को सूचित किया। स्वामी जी अजय के घर जाते हैं और चुप न रहने पर उसके परिवार को ख़त्म करने की धमकी देते हैं। स्वामी और आलम भी इकबाल को मारने के लिए उसकी तलाश कर रहे हैं क्योंकि वह उनके खिलाफ सबूत बनने जा रहा है। अंत में जब कमिश्नर को अपराधी घोषित किया जाने वाला होता है, अर्जुन बहुत खून खराबे के बाद इकबाल को अदालत में लाता है। अर्जुन न्यायाधीश को स्पष्ट करता है कि यह स्वामी जी और आलम जैसे लोग हैं जो असली देशद्रोही हैं, जो इकबाल जैसे निर्दोष लोगों में से आतंकवादी पैदा करते हैं। इकबाल आलम और स्वामी जी के खिलाफ उसे सबूत देता है। इस प्रकार अदालत इकबाल और आयुक्त को निर्दोष घोषित करती है और उन्हें रिहा कर देती है। आलम को गिरफ्तार कर लिया गया। हालांकि स्वामी जी ने यह कहते हुए देने से इनकार कर दिया कि अगर उन्हें गिरफ्तार किया गया तो उनके अनुयायी हंगामा करेंगे। हालांकि अर्जुन ने अपने मीडिया मित्रों की मदद से एक राष्ट्रीय चैनल पर अदालत की पूरी कार्रवाई का सीधा प्रसारण किया, इसलिए स्वामी जी का खुलासा किया उनके अनुयायियों के लिए वास्तविक प्रकृति। उनके अपने अनुयायियों ने उन्हें पीट पीट कर मार डाला। अर्जुन ने अपने पिता का गौरव लौटाकर अपना मिशन पूरा किया। ढालना Sunny Deol अर्जुन यू के सिंह के रूप में, सुष्मिता सेन आरती के रूप में, मिलिंद गुनाजी इकबाल खान के रूप में, ओमपुरी शाह आलम के रूप में, मोहन आगाशे स्वामी सत्यानंद के रूप में, गोविंद नामदेव केंद्रीय मंत्री के रूप में, अनुपम खेर पुलिस कमिश्नर उदय सिंह के रूप में, दीना पाठक अर्जुन दादी के रूप में, लक्ष्मीकांत बेंद्रे के रूप लक्ष्मीकांत बेंद्रे, बीरू कृष्णन टीकू तलसानिया अखबार के संपादक के रूप में। गीत संगीत सभी गाने आनंद बख्शी के गीतों के साथ आगोश बैंड द्वारा रचित हैं। गाना नंबर एक मैं कुड़ी अनजानी, इस गाने के गायकार हेमा सरदेसाई हैं और इस गाने के गीतकार आनंद बख्शी हैं। गाना नंबर दो तेरे प्यार में, इस गाने के गायकार शंकर महादेवन और हेमा सरदेसाई हैं और इस गाने को आनंद बख्शी ने लिखा है। गाना नंबर तीन पहली पहली बार, इस गाने के गायकार अनुराधा श्री राम और गोपाल राय हैं और इस गाने के गीतकार महबूब हैं। गाना नंबर चार कोई देख रहा, इस गाने के गायकार उदित नारायण और कविता कृष्णमूर्ति हैं और इस गाने के गीतकार रविंदर लाल रावल हैं। गाना नंबर पाँच जोर देखो, इस गाने के गायकार गोपाल राय हैं और इस गाने के गीतकार शालीन शर्मा हैं। गाना नंबर छः गम ना करो, इस गाने के गायकार सोनू निगम और कविता कृष्णमूर्ति हैं और इस गाने के गीतकार आनंद बख्शी हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Zor मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद।
Zor फिल्म ज़ोर अनुवाद ताकत विवेक कुमार द्वारा निर्मित और संगीत सिवन द्वारा निर्देशित उन्नीस सौ अट्ठानवे की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन फ़िल्म है। इसमें Sunny Deol, Sushmita Sen, मिलिंद गुनाजी और ओमपुरी हैं। तेरह फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे को नाटकीय रूप से रिलीज़ हुई। यह एक व्यावसायिक विफलता थी। निर्देशक संगीत सिवन द्वारा लिखित एन महाराजन, कहानी पटकथा संजय मासूम, संवाद द्वारा निर्मित विवेक कुमार, अभिनीत Sunny Deol, Sushmita Sen, मिलिंद गुनाजी, ओमपुरी, छायांकन जीवा द्वारा संपादित ए श्रीकर प्रसाद, संगीत दिया है गाने Aghosh band, background score Vidyasagar, production company Vicky films द्वारा वितरित ईरोज एंटरटेनमेंट। रिलीज़ की तारीख तेरह फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे, भारत। कार्यकारी समय एक सौ पचपन मिनट। देश भारत, भाषा हिंदी। बॉक्स ऑफिस पंद्रह करोड़, दो हज़ार बीस में सत्तावन करोड़ या यूएस डॉलर सात पॉइंट दो मिलियन के बराबर। कथानक ज़ोर निर्दोष लोगों को माफिया और राजनेताओं द्वारा लक्षित किया जा रहा है ताकि उन्हें आतंकवादी बना दिया जा सके। अर्जुन Sunny Deol एक photo journalist, police commissioner Anupam Kher का इकलौता बेटा है और अपनी माँ, छोटी बहन और दादी के साथ खुश है। वह आरती सुष्मिता सेन से मिलता है, जो एक छोटे दैनिक में एक लो प्रोफ़ाइल रिपोर्टर है, जो एक प्रसिद्ध रिपोर्टर के रूप में नाम बनाना चाहती है और दोनों प्यार में पड़ जाते हैं। दोनों शादी करने का फैसला करते हैं, लेकिन एक समस्या है। अर्जुन आरती से कहता है कि उन्हें शादी करने से पहले अपने करीबी दोस्त इकबाल मिलिंद गुनाजी को, जो एक पूर्व सेना कप्तान विस्फोटक विशेषज्ञ से अनुमोदन की प्रतीक्षा करनी होगी। इस बीच अर्जुन के पिता पर एक अज्ञात आतंकवादी को छोड़ देने और देशद्रोही घोषित करने का आरोप लगाया जाता है। अर्जुन की बहन की सगाई के दौरान इकबाल भी अर्जुन के घर पर मौजूद था, जबकि पुलिस कमिश्नर को गिरफ़्तार कर रही थी। अर्जुन जानता है कि यह उसके पिता के खिलाफ एक साजिश है और वह लापता आतंकवादी को खोजने और अपने पिता की गरिमा को बहाल करने की साजिश के पीछे के लोगों को पकड़ने के लिए निकल पड़ता है। इस बीच इकबाल बिना किसी सुराग के अर्जुन का घर छोड़ देता है। इससे अर्जुन को इकबाल पर शक होता है और वह कश्मीर चला जाता है। वह वहाँ एक आतंकवादी हमले से बच गया और उसने पाया कि इकबाल उस समूह का नेता है जिसने उस पर हमला किया था। इकबाल अर्जुन को बताता है कि वह एक देशभक्त आर्मी कैप्टन से आतंकवादी क्यों बना। इकबाल का एक परिवार और पत्नी थी, जिसे वह किसी भी चीज़ से ज़्यादा प्यार करता था। हालाँकि उसने उन्हें अपने गाँव में एक सांप्रदायिक दंगे में खो दिया और एक सांप्रदायिक नेता शाह आलम ओमपुरी उसे सैकड़ों युवाओं के साथ ले गया ताकि उन्हें नष्ट करने वाले लोगों के खिलाफ लड़ने के लिए तैयार किया जा सके। उनका गाँव धीरे धीरे इकबाल देशद्रोही और अंततः एक आतंकवादी समूह का नेता बन जाता है। इकबाल की कहानी सुनने के बाद अर्जुन ने उसे समझाया कि यह सब इकबाल को आतंकवादी बनाने की साजिश है, क्योंकि वह भारतीय सेना में सेवारत विस्फोटकों का विशेषज्ञ था और अपने देश और अपने लोगों को नष्ट करने के लिए विस्फोटक बनाने के लिए अपने कौशल का उपयोग करने के लिए इकबाल अंत में अर्जुन को मदद की पेशकश में समझता है और स्वीकार करता है। यह सुनने के बाद कि इकबाल ने उसे छोड़ दिया है, शाह आलम ने अपने अपराध साथी स्वामी जी को सूचित किया। स्वामी जी अजय के घर जाते हैं और चुप ना रहने पर उसके परिवार को ख़त्म करने की धमकी देते हैं। स्वामी और आलम भी इकबाल को मारने के लिए उसकी तलाश कर रहे हैं, क्योंकि वह उनके खिलाफ सबूत बनने जा रहा है। अंत में जब कमिश्नर को अपराधी घोषित किया जाने वाला होता है, अर्जुन बहुत खून खराबे के बाद इकबाल को अदालत में लाता है। अर्जुन न्यायाधीश को स्पष्ट करता है कि यह स्वामी जी और आलम जैसे लोग हैं जो असली देशद्रोही हैं, जो इकबाल जैसे निर्दोष लोगों में से आतंकवादी पैदा करते हैं। इकबाल आलम और स्वामी जी के खिलाफ उसे सबूत देता है। इस प्रकार अदालत इकबाल और आयुक्त को निर्दोष घोषित करती है और उन्हें रिहा कर देती है। आलम को गिरफ्तार कर लिया गया। हालाँकि स्वामी जी ने यह कहते हुए देने से इनकार कर दिया कि अगर उन्हें गिरफ्तार किया गया तो उनके अनुयायी हंगामा करेंगे। हालाँकि अर्जुन ने अपने मीडिया मित्रों की मदद से एक राष्ट्रीय चैनल पर अदालत की पूरी कार्रवाई का सीधा प्रसारण किया, इसलिए स्वामी जी का खुलासा किया उनके अनुयायियों के लिए वास्तविक प्रकृति। उनके अपने अनुयायियों ने उन्हें पीट पीट कर मार डाला। अर्जुन ने अपने पिता का गौरव लौटाकर अपना मिशन पूरा किया। ढालना Sunny Deol अर्जुन यू के सिंह के रूप में, सुष्मिता सेन आरती के रूप में, मिलिंद गुनाजी इकबाल खान के रूप में, ओमपुरी शाह आलम के रूप में, मोहन आगाशे स्वामी सत्यानंद के रूप में, गोविंद नामदेव केंद्रीय मंत्री के रूप में, अनुपम खेर पुलिस कमिश्नर उदय सिंह के रूप में, दीना पाठक अर्जुन दादी के रूप में, लक्ष्मीकांत बेंद्रे के रूप लक्ष्मीकांत बेंद्रे, बीरू कृष्णन, टीकू तलसानिया अखबार के संपादक के रूप में।
गीत संगीत। सभी गाने आनंद बख्शी के गीतों के साथ आगोश बैंड द्वारा रचित हैं। गाना नंबर एक, मैं कुड़ी अनजानी, इस गाने के गायकार हेमा सरदेसाई हैं और इस गाने के गीतकार आनंद बख्शी हैं। गाना नंबर दो, तेरे प्यार में, इस गाने के गायकार शंकर महादेवन और हेमा सरदेसाई हैं और इस गाने को आनंद बख्शी ने लिखा है। गाना नंबर तीन, पहली पहली बार, इस गाने के गायकार अनुराधा श्रीराम और गोपाल राय हैं और इस गाने के गीतकार महबूब हैं। गाना नंबर चार, कोई देख रहा, इस गाने के गायकार उदित नारायण और कविता कृष्णमूर्ति हैं और इस गाने के गीतकार रविंदर लाल रावल हैं। गाना नंबर पाँच, जोर देखो, इस गाने के गायकार गोपाल राय हैं और इस गाने के गीतकार शालीन शर्मा हैं। गाना नंबर छः, गम ना करो, इस गाने के गायकार सोनू निगम और कविता कृष्णमूर्ति हैं और इस गाने के गीतकार आनंद बख्शी हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको ज़ोर मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। ज़ोर फिल्म, ज़ोर अनुवाद ताकत, विवेक कुमार द्वारा निर्मित और संगीत सिवन द्वारा निर्देशित उन्नीस सौ अट्ठानवे की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन फिल्म है। इसमें Sunny Deol, Sushmita Sen, मिलिंद गुनाजी और ओमपुरी हैं। तेरह फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे को नाटकीय रूप से रिलीज हुई। यह एक व्यावसायिक विफलता थी। निर्देशक संगीत सिवन द्वारा लिखित एन महाराजन, कहानी पटकथा संजय मासूम, संवाद द्वारा निर्मित विवेक कुमार, अभिनीत Sunny Deol, Sushmita Sen, मिलिंद गुनाजी, ओमपुरी, छायांकन जीवा द्वारा संपादित ए श्रीकर प्रसाद, संगीत दिया है गाने Aghosh band, background score Vidyasagar, production company Vicky films द्वारा वितरित ईरोज एंटरटेनमेंट। रिलीज की तारीख तेरह फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे, भारत। कार्यकारी समय एक सौ पचपन मिनट। देश भारत, भाषा हिंदी। बॉक्स ऑफिस पंद्रह करोड़, दो हज़ार बीस में सत्तावन करोड़ या यूएस डॉलर सात पॉइंट दो मिलियन के बराबर।
कथानक Zor निर्दोष लोगों को माफिया और राजनेताओं द्वारा लक्षित किया जा रहा है ताकि उन्हें आतंकवादी बना दिया जा सके। अर्जुन Sunny Deol एक photo journalist, police commissioner Anupam Kher का इकलौता बेटा है और अपनी मां, छोटी बहन और दादी के साथ खुश है। वह आरती Sushmita Sen से मिलता है, जो एक छोटे दैनिक में एक लो प्रोफाइल रिपोर्टर है जो एक प्रसिद्ध रिपोर्टर के रूप में नाम बनाना चाहती है और दोनों प्यार में पड़ जाते हैं। दोनों शादी करने का फैसला करते हैं, लेकिन एक समस्या है। अर्जुन आरती से कहता है कि उन्हें शादी करने से पहले अपने करीबी दोस्त इकबाल मिलिंद गुनाजी को, जो एक पूर्व सेना कप्तान विस्फोटक विशेषज्ञ से अनुमोदन की प्रतीक्षा करनी होगी। इस बीच अर्जुन के पिता पर एक अज्ञात आतंकवादी को छोड़ देने और देशद्रोही घोषित करने का आरोप लगाया जाता है। अर्जुन की बहन की सगाई के दौरान इकबाल भी अर्जुन के घर पर मौजूद था, जबकि पुलिस कमिश्नर को गिरफ्तार कर रही थी। अर्जुन जानता है कि यह उसके पिता के खिलाफ एक साजिश है और वह लापता आतंकवादी को खोजने और अपने पिता की गरिमा को बहाल करने की साजिश के पीछे के लोगों को पकड़ने के लिए निकल पड़ता है। इस बीच इकबाल बिना किसी सुराग के अर्जुन का घर छोड़ देता है। इससे अर्जुन को इकबाल पर शक होता है और वह कश्मीर चला जाता है। वह वहां एक आतंकवादी हमले से बच गया और उसने पाया कि इकबाल उस समूह का नेता है जिसने उस पर हमला किया था। इकबाल अर्जुन को बताता है कि वह एक देशभक्त आर्मी कैप्टन से आतंकवादी क्यों बना। इकबाल का एक परिवार और पत्नी थी जिसे वह किसी भी चीज़ से ज़्यादा प्यार करता था। हालांकि उसने उन्हें अपने गांव में एक सांप्रदायिक दंगे में खो दिया और एक सांप्रदायिक नेता शाह आलम ओमपुरी उसे सैकड़ों युवाओं के साथ ले गया ताकि उन्हें नष्ट करने वाले लोगों के खिलाफ लड़ने के लिए तैयार किया जा सके। उनका गांव धीरे धीरे इकबाल देशद्रोही और अंततः एक आतंकवादी समूह का नेता बन जाता है। इकबाल की कहानी सुनने के बाद अर्जुन ने उसे समझाया कि यह सब इकबाल को आतंकवादी बनाने की साजिश है क्योंकि वह भारतीय सेना में सेवारत विस्फोटकों का विशेषज्ञ था और अपने देश और अपने लोगों को नष्ट करने के लिए विस्फोटक बनाने के लिए अपने कौशल का उपयोग करने के लिए इकबाल अंत में अर्जुन को मदद की पेशकश में समझता है और स्वीकार करता है। यह सुनने के बाद कि इकबाल ने उसे छोड़ दिया है, शाह आलम ने अपने अपराध साथी स्वामी जी को सूचित किया। स्वामी जी अजय के घर जाते हैं और चुप न रहने पर उसके परिवार को ख़त्म करने की धमकी देते हैं। स्वामी और आलम भी इकबाल को मारने के लिए उसकी तलाश कर रहे हैं क्योंकि वह उनके खिलाफ सबूत बनने जा रहा है।
अंत में जब कमिश्नर को अपराधी घोषित किया जाने वाला होता है, अर्जुन बहुत खून खराबे के बाद इकबाल को अदालत में लाता है। अर्जुन न्यायाधीश को स्पष्ट करता है कि यह स्वामी जी और आलम जैसे लोग हैं जो असली देशद्रोही हैं, जो इकबाल जैसे निर्दोष लोगों में से आतंकवादी पैदा करते हैं। इकबाल आलम और स्वामी जी के खिलाफ उसे सबूत देता है। इस प्रकार अदालत इकबाल और आयुक्त को निर्दोष घोषित करती है और उन्हें रिहा कर देती है। आलम को गिरफ्तार कर लिया गया। हालांकि स्वामी जी ने यह कहते हुए देने से इनकार कर दिया कि अगर उन्हें गिरफ्तार किया गया तो उनके अनुयायी हंगामा करेंगे। हालांकि अर्जुन ने अपने मीडिया मित्रों की मदद से एक राष्ट्रीय चैनल पर अदालत की पूरी कार्रवाई का सीधा प्रसारण किया, इसलिए स्वामी जी का खुलासा किया उनके अनुयायियों के लिए वास्तविक प्रकृति। उनके अपने अनुयायियों ने उन्हें पीट पीट कर मार डाला। अर्जुन ने अपने पिता का गौरव लौटाकर अपना मिशन पूरा किया। ढालना Sunny Deol अर्जुन यू के सिंह के रूप में, सुष्मिता सेन आरती के रूप में, मिलिंद गुनाजी इकबाल खान के रूप में, ओमपुरी शाह आलम के रूप में, मोहन आगाशे स्वामी सत्यानंद के रूप में, गोविंद नामदेव केंद्रीय मंत्री के रूप में, अनुपम खेर पुलिस कमिश्नर उदय सिंह के रूप में, दीना पाठक अर्जुन दादी के रूप में, लक्ष्मीकांत बेंद्रे के रूप लक्ष्मीकांत बेंद्रे, बीरू कृष्णन टीकू तलसानिया अखबार के संपादक के रूप में। गीत संगीत सभी गाने आनंद बख्शी के गीतों के साथ आगोश बैंड द्वारा रचित हैं। गाना नंबर एक मैं कुड़ी अनजानी, इस गाने के गायकार हेमा सरदेसाई हैं और इस गाने के गीतकार आनंद बख्शी हैं। गाना नंबर दो तेरे प्यार में, इस गाने के गायकार शंकर महादेवन और हेमा सरदेसाई हैं और इस गाने को आनंद बख्शी ने लिखा है। गाना नंबर तीन पहली पहली बार, इस गाने के गायकार अनुराधा श्री राम और गोपाल राय हैं और इस गाने के गीतकार महबूब हैं। गाना नंबर चार कोई देख रहा, इस गाने के गायकार उदित नारायण और कविता कृष्णमूर्ति हैं और इस गाने के गीतकार रविंदर लाल रावल हैं। गाना नंबर पाँच जोर देखो, इस गाने के गायकार गोपाल राय हैं और इस गाने के गीतकार शालीन शर्मा हैं। गाना नंबर छः गम ना करो, इस गाने के गायकार सोनू निगम और कविता कृष्णमूर्ति हैं और इस गाने के गीतकार आनंद बख्शी हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।
नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको ज़ोर मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। ज़ोर फिल्म ज़ोर अनुवाद ताकत विवेक कुमार द्वारा निर्मित और संगीत सिवन द्वारा निर्देशित उन्नीस सौ अट्ठानवे की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन फिल्म है। इसमें Sunny Deol, Sushmita Sen, मिलिंद गुनाजी और ओमपुरी हैं। तेरह फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे को नाटकीय रूप से रिलीज हुई। यह एक व्यावसायिक विफलता थी। निर्देशक संगीत सिवन द्वारा लिखित एन महाराजन, कहानी पटकथा संजय मासूम, संवाद द्वारा निर्मित विवेक कुमार, अभिनीत Sunny Deol, Sushmita Sen, मिलिंद गुनाजी, ओमपुरी, छायांकन जीवा द्वारा संपादित ए श्रीकर प्रसाद, संगीत दिया है गाने Aghosh band, background score Vidyasagar, production company Vicky films द्वारा वितरित ईरोज एंटरटेनमेंट। रिलीज की तारीख तेरह फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे, भारत। कार्यकारी समय एक सौ पचपन मिनट। देश भारत, भाषा हिंदी। बॉक्स ऑफिस पंद्रह करोड़, दो हज़ार बीस में सत्तावन करोड़ या यूएस डॉलर सात पॉइंट दो मिलियन के बराबर। कथानक जोर निर्दोष लोगों को माफिया और राजनेताओं द्वारा लक्षित किया जा रहा है ताकि उन्हें आतंकवादी बना दिया जा सके। अर्जुन Sunny Deol एक photo journalist police commissioner Anupam Kher का इकलौता बेटा है और अपनी माँ, छोटी बहन और दादी के साथ खुश है। वह आरती सुष्मिता सेन से मिलता है, जो एक छोटे दैनिक में एक लो प्रोफाइल रिपोर्टर है, जो एक प्रसिद्ध रिपोर्टर के रूप में नाम बनाना चाहती है और दोनों प्यार में पड़ जाते हैं। दोनों शादी करने का फैसला करते हैं, लेकिन एक समस्या है। अर्जुन आरती से कहता है कि उन्हें शादी करने से पहले अपने करीबी दोस्त इकबाल मिलिंद गुनाजी को, जो एक पूर्व सेना कप्तान विस्फोटक विशेषज्ञ से अनुमोदन की प्रतीक्षा करनी होगी। इस बीच अर्जुन के पिता पर एक अज्ञात आतंकवादी को छोड़ देने और देशद्रोही घोषित करने का आरोप लगाया जाता है। अर्जुन की बहन की सगाई के दौरान इकबाल भी अर्जुन के घर पर मौजूद था, जबकि पुलिस कमिश्नर को गिरफ्तार कर रही थी।
अर्जुन जानता है कि यह उसके पिता के खिलाफ एक साजिश है और वह लापता आतंकवादी को खोजने और अपने पिता की गरिमा को बहाल करने की साजिश के पीछे के लोगों को पकड़ने के लिए निकल पड़ता है। इस बीच इकबाल बिना किसी सुराग के अर्जुन का घर छोड़ देता है। इससे अर्जुन को इकबाल पर शक होता है और वह कश्मीर चला जाता है। वह वहाँ एक आतंकवादी हमले से बच गया और उसने पाया कि इकबाल उस समूह का नेता है जिसने उस पर हमला किया था। इकबाल अर्जुन को बताता है कि वह एक देशभक्त आर्मी कैप्टन से आतंकवादी क्यों बना। इकबाल का एक परिवार और पत्नी थी जिसे वह किसी भी चीज़ से ज़्यादा प्यार करता था। हालांकि उसने उन्हें अपने गांव में एक सांप्रदायिक दंगे में खो दिया और एक सांप्रदायिक नेता शाह आलम ओमपुरी उसे सैकड़ों युवाओं के साथ ले गया ताकि उन्हें नष्ट करने वाले लोगों के खिलाफ लड़ने के लिए तैयार किया जा सके। उनका गांव धीरे धीरे इकबाल देशद्रोही और अंततः एक आतंकवादी समूह का नेता बन जाता है। इकबाल की कहानी सुनने के बाद अर्जुन ने उसे समझाया कि यह सब इकबाल को आतंकवादी बनाने की साजिश है, क्योंकि वह भारतीय सेना में सेवारत विस्फोटकों का विशेषज्ञ था और अपने देश और अपने लोगों को नष्ट करने के लिए विस्फोटक बनाने के लिए अपने कौशल का उपयोग करने के लिए इकबाल अंत में अर्जुन को मदद की पेशकश में समझता है और स्वीकार करता है। यह सुनने के बाद कि इकबाल ने उसे छोड़ दिया है, शाह आलम ने अपने अपराध साथी स्वामी जी को सूचित किया। स्वामी जी अजय के घर जाते हैं और चुप न रहने पर उसके परिवार को ख़त्म करने की धमकी देते हैं। स्वामी और आलम भी इकबाल को मारने के लिए उसकी तलाश कर रहे हैं क्योंकि वह उनके खिलाफ सबूत बनने जा रहा है। अंत में जब कमिश्नर को अपराधी घोषित किया जाने वाला होता है, अर्जुन बहुत खून खराबे के बाद इकबाल को अदालत में लाता है। अर्जुन न्यायाधीश को स्पष्ट करता है कि यह स्वामी जी और आलम जैसे लोग हैं जो असली देशद्रोही हैं, जो इकबाल जैसे निर्दोष लोगों में से आतंकवादी पैदा करते हैं। इकबाल आलम और स्वामी जी के खिलाफ उसे सबूत देता है। इस प्रकार अदालत इकबाल और आयुक्त को निर्दोष घोषित करती है और उन्हें रिहा कर देती है। आलम को गिरफ्तार कर लिया गया। हालांकि स्वामी जी ने यह कहते हुए देने से इनकार कर दिया कि अगर उन्हें गिरफ्तार किया गया तो उनके अनुयायी हंगामा करेंगे। हालांकि अर्जुन ने अपने मीडिया मित्रों की मदद से एक राष्ट्रीय चैनल पर अदालत की पूरी कार्रवाई का सीधा प्रसारण किया, इसलिए स्वामी जी का खुलासा किया उनके अनुयायियों के लिए वास्तविक प्रकृति। उनके अपने अनुयायियों ने उन्हें पीट पीट कर मार डाला। अर्जुन ने अपने पिता का गौरव लौटाकर अपना मिशन पूरा किया। ढालना Sunny Deol अर्जुन यू के सिंह के रूप में, सुष्मिता सेन आरती के रूप में, मिलिंद गुनाजी इकबाल खान के रूप में।
ओमपुरी शाह आलम के रूप में, मोहन आगाशे स्वामी सत्यानंद के रूप में, गोविंद नामदेव केंद्रीय मंत्री के रूप में, अनुपम खेर पुलिस कमिश्नर उदय सिंह के रूप में, दीना पाठक अर्जुन दादी के रूप में, लक्ष्मीकांत बेंद्रे के रूप लक्ष्मीकांत बेंद्रे, बीरू कृष्णन, टीकू तलसानिया अखबार के संपादक के रूप में। गीत संगीत सभी गाने आनंद बख्शी के गीतों के साथ आगोश बैंड द्वारा रचित हैं। गाना नंबर एक मैं कुड़ी अनजानी, इस गाने के गायकार हेमा सरदेसाई हैं और इस गाने के गीतकार आनंद बख्शी हैं। गाना नंबर दो तेरे प्यार में, इस गाने के गायकार शंकर महादेवन और हेमा सरदेसाई हैं और इस गाने को आनंद बख्शी ने लिखा है। गाना नंबर तीन पहली पहली बार, इस गाने के गायकार अनुराधा श्रीराम और गोपाल राय हैं और इस गाने के गीतकार महबूब हैं। गाना नंबर चार कोई देख रहा, इस गाने के गायकार उदित नारायण और कविता कृष्णमूर्ति हैं और इस गाने के गीतकार रविंदर लाल रावल हैं। गाना नंबर पाँच जोर देखो, इस गाने के गायकार गोपाल राय हैं और इस गाने के गीतकार शालीन शर्मा हैं। गाना नंबर छः गम ना करो, इस गाने के गायकार सोनू निगम और कविता कृष्णमूर्ति हैं और इस गाने के गीतकार आनंद बख्शी हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको ज़ोर मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। ज़ोर फिल्म, ज़ोर अनुवाद ताकत, विवेक कुमार द्वारा निर्मित और संगीत सिवन द्वारा निर्देशित उन्नीस सौ अट्ठानवे की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन फिल्म है। इसमें Sunny Deol, Sushmita Sen, मिलिंद गुनाजी और ओमपुरी हैं। तेरह फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे को नाटकीय रूप से रिलीज हुई। यह एक व्यावसायिक विफलता थी। निर्देशक संगीत सिवन, द्वारा लिखित एन महाराजन, कहानी पटकथा संजय मासूम, संवाद द्वारा निर्मित विवेक कुमार, अभिनीत Sunny Deol, Sushmita Sen, मिलिंद गुनाजी, ओमपुरी, छायांकन जीवा द्वारा संपादित ए श्रीकर प्रसाद, संगीत दिया है गाने Aghosh band, background score Vidyasagar, production company Vicky films द्वारा वितरित ईरोज एंटरटेनमेंट। रिलीज की तारीख तेरह फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे, भारत। कार्यकारी समय एक सौ पचपन मिनट। देश भारत, भाषा हिंदी। बॉक्स ऑफिस पंद्रह करोड़, 2020 में सत्तावन करोड़ या यूएस डॉलर सात पॉइंट दो मिलियन के बराबर। कथानक जोर निर्दोष लोगों को माफिया और राजनेताओं द्वारा लक्षित किया जा रहा है ताकि उन्हें आतंकवादी बना दिया जा सके। अर्जुन Sunny Deol एक photo journalist police commissioner Anupam Kher का इकलौता बेटा है और अपनी माँ, छोटी बहन और दादी के साथ खुश है। वह आरती सुष्मिता सेन से मिलता है, जो एक छोटे दैनिक में एक लो प्रोफाइल रिपोर्टर है जो एक प्रसिद्ध रिपोर्टर के रूप में नाम बनाना चाहती है और दोनों प्यार में पड़ जाते हैं। दोनों शादी करने का फैसला करते हैं, लेकिन एक समस्या है। अर्जुन आरती से कहता है कि उन्हें शादी करने से पहले अपने करीबी दोस्त इकबाल मिलिंद गुनाजी को, जो एक पूर्व सेना कप्तान विस्फोटक विशेषज्ञ से अनुमोदन की प्रतीक्षा करनी होगी। इस बीच अर्जुन के पिता पर एक अज्ञात आतंकवादी को छोड़ देने और देशद्रोही घोषित करने का आरोप लगाया जाता है। अर्जुन की बहन की सगाई के दौरान इकबाल भी अर्जुन के घर पर मौजूद था, जबकि पुलिस कमिश्नर को गिरफ्तार कर रही थी। अर्जुन जानता है कि यह उसके पिता के खिलाफ एक साजिश है और वह लापता आतंकवादी को खोजने और अपने पिता की गरिमा को बहाल करने की साजिश के पीछे के लोगों को पकड़ने के लिए निकल पड़ता है। इस बीच इकबाल बिना किसी सुराग के अर्जुन का घर छोड़ देता है। इससे अर्जुन को इकबाल पर शक होता है और वह कश्मीर चला जाता है। वह वहां एक आतंकवादी हमले से बच गया और उसने पाया कि इकबाल उस समूह का नेता है जिसने उस पर हमला किया था। इकबाल अर्जुन को बताता है कि वह एक देशभक्त आर्मी कैप्टन से आतंकवादी क्यों बना। इकबाल का एक परिवार और पत्नी थी जिसे वह किसी भी चीज़ से ज़्यादा प्यार करता था। हालांकि उसने उन्हें अपने गांव में एक सांप्रदायिक दंगे में खो दिया और एक सांप्रदायिक नेता शाह आलम ओमपुरी उसे सैकड़ों युवाओं के साथ ले गया ताकि उन्हें नष्ट करने वाले लोगों के खिलाफ लड़ने के लिए तैयार किया जा सके। उनका गांव धीरे धीरे इकबाल देशद्रोही और अंततः एक आतंकवादी समूह का नेता बन जाता है।
इकबाल की कहानी सुनने के बाद अर्जुन ने उसे समझाया कि यह सब इकबाल को आतंकवादी बनाने की साजिश है, क्योंकि वह भारतीय सेना में सेवारत विस्फोटकों का विशेषज्ञ था और अपने देश और अपने लोगों को नष्ट करने के लिए विस्फोटक बनाने के लिए अपने कौशल का उपयोग करने के लिए इकबाल अंत में अर्जुन को मदद की पेशकश में समझता है और स्वीकार करता है। यह सुनने के बाद कि इकबाल ने उसे छोड़ दिया है, शाह आलम ने अपने अपराध साथी स्वामी जी को सूचित किया। स्वामी जी अजय के घर जाते हैं और चुप न रहने पर उसके परिवार को ख़त्म करने की धमकी देते हैं। स्वामी और आलम भी इकबाल को मारने के लिए उसकी तलाश कर रहे हैं, क्योंकि वह उनके खिलाफ सबूत बनने जा रहा है। अंत में जब कमिश्नर को अपराधी घोषित किया जाने वाला होता है, अर्जुन बहुत खून खराबे के बाद इकबाल को अदालत में लाता है। अर्जुन न्यायाधीश को स्पष्ट करता है कि यह स्वामी जी और आलम जैसे लोग हैं जो असली देशद्रोही हैं, जो इकबाल जैसे निर्दोष लोगों में से आतंकवादी पैदा करते हैं। इकबाल आलम और स्वामी जी के खिलाफ उसे सबूत देता है। इस प्रकार अदालत इकबाल और आयुक्त को निर्दोष घोषित करती है और उन्हें रिहा कर देती है। आलम को गिरफ्तार कर लिया गया। हालांकि स्वामी जी ने यह कहते हुए देने से इनकार कर दिया कि अगर उन्हें गिरफ्तार किया गया तो उनके अनुयायी हंगामा करेंगे। हालांकि अर्जुन ने अपने मीडिया मित्रों की मदद से एक राष्ट्रीय चैनल पर अदालत की पूरी कार्रवाई का सीधा प्रसारण किया, इसलिए स्वामी जी का खुलासा किया उनके अनुयायियों के लिए वास्तविक प्रकृति। उनके अपने अनुयायियों ने उन्हें पीट पीट कर मार डाला। अर्जुन ने अपने पिता का गौरव लौटाकर अपना मिशन पूरा किया। ढालना Sunny Deol अर्जुन यू के सिंह के रूप में, सुष्मिता सेन आरती के रूप में, मिलिंद गुनाजी इकबाल खान के रूप में, ओमपुरी शाह आलम के रूप में, मोहन आगाशे स्वामी सत्यानंद के रूप में, गोविंद नामदेव केंद्रीय मंत्री के रूप में, अनुपम खेर पुलिस कमिश्नर उदय सिंह के रूप में, दीना पाठक अर्जुन दादी के रूप में, लक्ष्मीकांत बेंद्रे के रूप लक्ष्मीकांत बेंद्रे, बीरू कृष्णन, टीकू तलसानिया अखबार के संपादक के रूप में। गीत संगीत सभी गाने आनंद बख्शी के गीतों के साथ आगोश बैंड द्वारा रचित हैं। गाना नंबर एक मैं कुड़ी अनजानी, इस गाने के गायकार हेमा सरदेसाई हैं और इस गाने के गीतकार आनंद बख्शी हैं। गाना नंबर दो तेरे प्यार में, इस गाने के गायकार शंकर महादेवन और हेमा सरदेसाई हैं और इस गाने को आनंद बख्शी ने लिखा है। गाना नंबर तीन पहली पहली बार, इस गाने के गायकार अनुराधा श्री राम और गोपाल राय हैं।
और इस गाने के गीतकार महबूब हैं। गाना नंबर चार कोई देख रहा, इस गाने के गायकार उदित नारायण और कविता कृष्णमूर्ति हैं और इस गाने के गीतकार रविंदर लाल रावल हैं। गाना नंबर पाँच जोर देखो, इस गाने के गायकार गोपाल राय हैं और इस गाने के गीतकार शालीन शर्मा हैं। गाना नंबर छः गम ना करो, इस गाने के गायकार सोनू निगम और कविता कृष्णमूर्ति हैं और इस गाने के गीतकार आनंद बख्शी हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको ज़ोर मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। ज़ोर फिल्म, ज़ोर अनुवाद ताकत, विवेक कुमार द्वारा निर्मित और संगीत सिवन द्वारा निर्देशित उन्नीस सौ अट्ठानवे की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन फिल्म है। इसमें Sunny Deol, Sushmita Sen, मिलिंद गुनाजी और ओमपुरी हैं। तेरह फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे को नाटकीय रूप से रिलीज हुई। यह एक व्यावसायिक विफलता थी। निर्देशक संगीत सिवन द्वारा लिखित एन महाराजन, कहानी पटकथा संजय मासूम, संवाद द्वारा निर्मित विवेक कुमार, अभिनीत Sunny Deol, Sushmita Sen, मिलिंद गुनाजी, ओमपुरी, छायांकन जीवा द्वारा संपादित ए श्रीकर प्रसाद, संगीत दिया है गाने Aghosh band, background score Vidyasagar, production company Vicky films द्वारा वितरित ईरोज एंटरटेनमेंट। रिलीज की तारीख तेरह फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे, भारत। कार्यकारी समय एक सौ पचपन मिनट। देश भारत, भाषा हिंदी। बॉक्स ऑफिस पंद्रह करोड़, दो हज़ार बीस में सत्तावन करोड़ या यूएस डॉलर सात पॉइंट दो मिलियन के बराबर। कथानक जोर निर्दोष लोगों को माफिया और राजनेताओं द्वारा लक्षित किया जा रहा है ताकि उन्हें आतंकवादी बना दिया जा सके। अर्जुन Sunny Deol एक photo journalist police commissioner Anupam Kher का इकलौता बेटा है और अपनी माँ, छोटी बहन और दादी के साथ खुश है। वह आरती सुष्मिता सेन से मिलता है, जो एक छोटे दैनिक में एक लो प्रोफाइल रिपोर्टर है जो एक प्रसिद्ध रिपोर्टर के रूप में नाम बनाना चाहती है और दोनों प्यार में पड़ जाते हैं।
दोनों शादी करने का फैसला करते हैं, लेकिन एक समस्या है। अर्जुन आरती से कहता है कि उन्हें शादी करने से पहले अपने करीबी दोस्त इकबाल मिलिंद गुनाजी को, जो एक पूर्व सेना कप्तान विस्फोटक विशेषज्ञ से अनुमोदन की प्रतीक्षा करनी होगी। इस बीच अर्जुन के पिता पर एक अज्ञात आतंकवादी को छोड़ देने और देशद्रोही घोषित करने का आरोप लगाया जाता है। अर्जुन की बहन की सगाई के दौरान इकबाल भी अर्जुन के घर पर मौजूद था, जबकि पुलिस कमिश्नर को गिरफ्तार कर रही थी। अर्जुन जानता है कि यह उसके पिता के खिलाफ एक साजिश है और वह लापता आतंकवादी को खोजने और अपने पिता की गरिमा को बहाल करने की साजिश के पीछे के लोगों को पकड़ने के लिए निकल पड़ता है। इस बीच इकबाल बिना किसी सुराग के अर्जुन का घर छोड़ देता है। इससे अर्जुन को इकबाल पर शक होता है और वह कश्मीर चला जाता है। वह वहाँ एक आतंकवादी हमले से बच गया और उसने पाया कि इकबाल उस समूह का नेता है जिसने उस पर हमला किया था। इकबाल अर्जुन को बताता है कि वह एक देशभक्त आर्मी कैप्टन से आतंकवादी क्यों बना। इकबाल का एक परिवार और पत्नी थी जिसे वह किसी भी चीज़ से ज़्यादा प्यार करता था। हालांकि उसने उन्हें अपने गांव में एक सांप्रदायिक दंगे में खो दिया और एक सांप्रदायिक नेता शाह आलम ओमपुरी उसे सैकड़ों युवाओं के साथ ले गया ताकि उन्हें नष्ट करने वाले लोगों के खिलाफ लड़ने के लिए तैयार किया जा सके। उनका गांव धीरे धीरे इकबाल देशद्रोही और अंततः एक आतंकवादी समूह का नेता बन जाता है। इकबाल की कहानी सुनने के बाद अर्जुन ने उसे समझाया कि यह सब इकबाल को आतंकवादी बनाने की साजिश है, क्योंकि वह भारतीय सेना में सेवारत विस्फोटकों का विशेषज्ञ था और अपने देश और अपने लोगों को नष्ट करने के लिए विस्फोटक बनाने के लिए अपने कौशल का उपयोग करने के लिए इकबाल अंत में अर्जुन को मदद की पेशकश में समझता है और स्वीकार करता है। यह सुनने के बाद कि इकबाल ने उसे छोड़ दिया है, शाह आलम ने अपने अपराध साथी स्वामी जी को सूचित किया। स्वामी जी अजय के घर जाते हैं और चुप न रहने पर उसके परिवार को ख़त्म करने की धमकी देते हैं। स्वामी और आलम भी इकबाल को मारने के लिए उसकी तलाश कर रहे हैं क्योंकि वह उनके खिलाफ सबूत बनने जा रहा है। अंत में जब कमिश्नर को अपराधी घोषित किया जाने वाला होता है, अर्जुन बहुत खून खराबे के बाद इकबाल को अदालत में लाता है। अर्जुन न्यायाधीश को स्पष्ट करता है कि यह स्वामी जी और आलम जैसे लोग हैं जो असली देशद्रोही हैं, जो इकबाल जैसे निर्दोष लोगों में से आतंकवादी पैदा करते हैं। इकबाल आलम और स्वामी जी के खिलाफ उसे सबूत देता है। इस प्रकार अदालत इकबाल और आयुक्त को निर्दोष घोषित करती है और उन्हें रिहा कर देती है। आलम को गिरफ्तार कर लिया गया। हालांकि स्वामी जी ने यह कहते हुए देने से इनकार कर दिया कि अगर उन्हें गिरफ्तार किया गया तो उनके अनुयायी हंगामा करेंगे। हालांकि अर्जुन ने अपने मीडिया मित्रों की मदद से एक राष्ट्रीय चैनल पर अदालत की पूरी कार्रवाई का सीधा प्रसारण किया, इसलिए स्वामी जी का खुलासा किया उनके अनुयायियों के लिए वास्तविक प्रकृति। उनके अपने अनुयायियों ने उन्हें पीट पीट कर मार डाला। अर्जुन ने अपने पिता का गौरव लौटाकर अपना मिशन पूरा किया। ढालना Sunny Deol अर्जुन यू के सिंह के रूप में, सुष्मिता सेन आरती के रूप में, मिलिंद गुनाजी इकबाल खान के रूप में, ओमपुरी शाह आलम के रूप में, मोहन आगाशे स्वामी सत्यानंद के रूप में, गोविंद नामदेव केंद्रीय मंत्री के रूप में, अनुपम खेर पुलिस कमिश्नर उदय सिंह के रूप में, दीना पाठक अर्जुन दादी के रूप में, लक्ष्मीकांत बेंद्रे के रूप लक्ष्मीकांत बेंद्रे, बीरू कृष्णन, टीकू तलसानिया अखबार के संपादक के रूप में। गीत संगीत सभी गाने आनंद बख्शी के गीतों के साथ आगोश बैंड द्वारा रचित हैं। गाना नंबर एक मैं कुड़ी अनजानी, इस गाने के गायकार हेमा सरदेसाई हैं और इस गाने के गीतकार आनंद बख्शी हैं। गाना नंबर दो तेरे प्यार में, इस गाने के गायकार शंकर महादेवन और हेमा सरदेसाई हैं और इस गाने को आनंद बख्शी ने लिखा है। गाना नंबर तीन पहली पहली बार, इस गाने के गायकार अनुराधा श्रीराम और गोपाल राय हैं और इस गाने के गीतकार महबूब हैं। गाना नंबर चार कोई देख रहा, इस गाने के गायकार उदित नारायण और कविता कृष्णमूर्ति हैं और इस गाने के गीतकार रविंदर लाल रावल हैं। गाना नंबर पाँच जोर देखो, इस गाने के गायकार गोपाल राय हैं और इस गाने के गीतकार शालीन शर्मा हैं। गाना नंबर छः गम ना करो, इस गाने के गायकार सोनू निगम और कविता कृष्णमूर्ति हैं और इस गाने के गीतकार आनंद बख्शी हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको ज़ोर मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद।
Zor film Zor अनुवाद ताकत विवेक कुमार द्वारा निर्मित और संगीत सिवन द्वारा निर्देशित उन्नीस सौ अट्ठानवे की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन फ़िल्म है। इसमें Sunny Deol, Sushmita Sen, मिलिंद गुनाजी और ओमपुरी हैं। तेरह फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे को नाटकीय रूप से रिलीज़ हुई। यह एक व्यावसायिक विफलता थी। निर्देशक संगीत सिवन द्वारा लिखित एन महाराजन, कहानी पटकथा संजय मासूम, संवाद द्वारा निर्मित विवेक कुमार, अभिनीत Sunny Deol, Sushmita Sen, मिलिंद गुनाजी, ओमपुरी, छायांकन जीवा द्वारा संपादित ए श्रीकर प्रसाद, संगीत दिया है गाने Aghosh band, background score Vidyasagar, production company Vicky films द्वारा वितरित ईरोज एंटरटेनमेंट। रिलीज़ की तारीख तेरह फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे, भारत। कार्यकारी समय एक सौ पचपन मिनट। देश भारत, भाषा हिंदी। बॉक्स ऑफिस पंद्रह करोड़, 2020 में सत्तावन करोड़ या यूएस डॉलर सात पॉइंट दो मिलियन के बराबर। कथानक ज़ोर निर्दोष लोगों को माफिया और राजनेताओं द्वारा लक्षित किया जा रहा है ताकि उन्हें आतंकवादी बना दिया जा सके। अर्जुन Sunny Deol एक photo journalist, police commissioner Anupam Kher का इकलौता बेटा है और अपनी माँ, छोटी बहन और दादी के साथ खुश है। वह आरती Sushmita Sen से मिलता है, जो एक छोटे दैनिक में एक लो प्रोफ़ाइल रिपोर्टर है जो एक प्रसिद्ध रिपोर्टर के रूप में नाम बनाना चाहती है और दोनों प्यार में पड़ जाते हैं। दोनों शादी करने का फैसला करते हैं, लेकिन एक समस्या है। अर्जुन आरती से कहता है कि उन्हें शादी करने से पहले अपने करीबी दोस्त इकबाल मिलिंद गुनाजी को, जो एक पूर्व सेना कप्तान विस्फोटक विशेषज्ञ से अनुमोदन की प्रतीक्षा करनी होगी। इस बीच अर्जुन के पिता पर एक अज्ञात आतंकवादी को छोड़ देने और देशद्रोही घोषित करने का आरोप लगाया जाता है। अर्जुन की बहन की सगाई के दौरान इकबाल भी अर्जुन के घर पर मौजूद था, जबकि पुलिस कमिश्नर को गिरफ्तार कर रही थी। अर्जुन जानता है कि यह उसके पिता के खिलाफ एक साजिश है और वह लापता आतंकवादी को खोजने और अपने पिता की गरिमा को बहाल करने की साजिश के पीछे के लोगों को पकड़ने के लिए निकल पड़ता है। इस बीच इकबाल बिना किसी सुराग के अर्जुन का घर छोड़ देता है। इससे अर्जुन को इकबाल पर शक होता है और वह कश्मीर चला जाता है। वह वहाँ एक आतंकवादी हमले से बच गया और उसने पाया कि इकबाल उस समूह का नेता है जिसने उस पर हमला किया था। इकबाल अर्जुन को बताता है कि वह एक देशभक्त आर्मी कैप्टन से आतंकवादी क्यों बना। इकबाल का एक परिवार और पत्नी थी जिसे वह किसी भी चीज़ से ज़्यादा प्यार करता था। हालांकि उसने उन्हें अपने गांव में एक सांप्रदायिक दंगे में खो दिया और एक सांप्रदायिक नेता शाह आलम ओमपुरी उसे सैकड़ों युवाओं के साथ ले गया ताकि उन्हें नष्ट करने वाले लोगों के खिलाफ लड़ने के लिए तैयार किया जा सके। उनका गांव धीरे धीरे इकबाल देशद्रोही और अंततः एक आतंकवादी समूह का नेता बन जाता है। इकबाल की कहानी सुनने के बाद अर्जुन ने उसे समझाया कि यह सब इकबाल को आतंकवादी बनाने की साजिश है, क्योंकि वह भारतीय सेना में सेवारत विस्फोटकों का विशेषज्ञ था और अपने देश और अपने लोगों को नष्ट करने के लिए विस्फोटक बनाने के लिए अपने कौशल का उपयोग करने के लिए इकबाल अंत में अर्जुन को मदद की पेशकश में समझता है और स्वीकार करता है। यह सुनने के बाद कि इकबाल ने उसे छोड़ दिया है, शाह आलम ने अपने अपराध साथी स्वामी जी को सूचित किया। स्वामी जी अजय के घर जाते हैं और चुप न रहने पर उसके परिवार को ख़त्म करने की धमकी देते हैं। स्वामी और आलम भी इकबाल को मारने के लिए उसकी तलाश कर रहे हैं क्योंकि वह उनके खिलाफ सबूत बनने जा रहा है। अंत में जब कमिश्नर को अपराधी घोषित किया जाने वाला होता है, अर्जुन बहुत खून खराबे के बाद इकबाल को अदालत में लाता है। अर्जुन न्यायाधीश को स्पष्ट करता है कि यह स्वामी जी और आलम जैसे लोग हैं जो असली देशद्रोही हैं, जो इकबाल जैसे निर्दोष लोगों में से आतंकवादी पैदा करते हैं। इकबाल आलम और स्वामी जी के खिलाफ उसे सबूत देता है। इस प्रकार अदालत इकबाल और आयुक्त को निर्दोष घोषित करती है और उन्हें रिहा कर देती है। आलम को गिरफ्तार कर लिया गया। हालांकि स्वामी जी ने यह कहते हुए देने से इनकार कर दिया कि अगर उन्हें गिरफ्तार किया गया तो उनके अनुयायी हंगामा करेंगे। हालांकि अर्जुन ने अपने मीडिया मित्रों की मदद से एक राष्ट्रीय चैनल पर अदालत की पूरी कार्रवाई का सीधा प्रसारण किया, इसलिए स्वामी जी का खुलासा किया उनके अनुयायियों के लिए वास्तविक प्रकृति। उनके अपने अनुयायियों ने उन्हें पीट पीट कर मार डाला। अर्जुन ने अपने पिता का गौरव लौटाकर अपना मिशन पूरा किया। ढालना Sunny Deol अर्जुन यू के सिंह के रूप में, सुष्मिता सेन आरती के रूप में, मिलिंद गुनाजी इकबाल खान के रूप में, ओमपुरी शाह आलम के रूप में, मोहन आगाशे स्वामी सत्यानंद के रूप में, गोविंद नामदेव केंद्रीय मंत्री के रूप में, अनुपम खेर पुलिस कमिश्नर उदय सिंह के रूप में, दीना पाठक अर्जुन दादी के रूप में, लक्ष्मीकांत बेंद्रे के रूप लक्ष्मीकांत बेंद्रे, बीरू कृष्णन टीकू तलसानिया अखबार के संपादक के रूप में।
गीत संगीत। सभी गाने आनंद बख्शी के गीतों के साथ आगोश बैंड द्वारा रचित हैं। गाना नंबर एक, मैं कुड़ी अनजानी, इस गाने के गायकार हेमा सरदेसाई हैं और इस गाने के गीतकार आनंद बख्शी हैं। गाना नंबर दो, तेरे प्यार में, इस गाने के गायकार शंकर महादेवन और हेमा सरदेसाई हैं और इस गाने को आनंद बख्शी ने लिखा है। गाना नंबर तीन, पहली पहली बार, इस गाने के गायकार अनुराधा श्री राम और गोपाल राय हैं और इस गाने के गीतकार महबूब हैं। गाना नंबर चार, कोई देख रहा, इस गाने के गायकार उदित नारायण और कविता कृष्णमूर्ति हैं और इस गाने के गीतकार रविंदर लाल रावल हैं। गाना नंबर पाँच, जोर देखो, इस गाने के गायकार गोपाल राय हैं और इस गाने के गीतकार शालीन शर्मा हैं। गाना नंबर छः, गम ना करो, इस गाने के गायकार सोनू निगम और कविता कृष्णमूर्ति हैं और इस गाने के गीतकार आनंद बख्शी हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको ज़ोर मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। ज़ोर फिल्म, ज़ोर अनुवाद ताकत, विवेक कुमार द्वारा निर्मित और संगीत सिवन द्वारा निर्देशित उन्नीस सौ अट्ठानवे की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन फिल्म है। इसमें Sunny Deol, Sushmita Sen, मिलिंद गुनाजी और ओमपुरी हैं। तेरह फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे को नाटकीय रूप से रिलीज हुई। यह एक व्यावसायिक विफलता थी। निर्देशक संगीत सिवन द्वारा लिखित एन महाराजन, कहानी पटकथा संजय मासूम, संवाद द्वारा निर्मित विवेक कुमार, अभिनीत Sunny Deol, Sushmita Sen, मिलिंद गुनाजी, ओमपुरी, छायांकन जीवा द्वारा संपादित ए श्रीकर प्रसाद, संगीत दिया है गाने Aghosh band, background score Vidyasagar, production company Vicky films द्वारा वितरित ईरोज एंटरटेनमेंट। रिलीज की तारीख तेरह फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे, भारत। कार्यकारी समय एक सौ पचपन मिनट। देश भारत, भाषा हिंदी। बॉक्स ऑफिस पंद्रह करोड़, दो हज़ार बीस में सत्तावन करोड़ या यूएस डॉलर सात पॉइंट दो मिलियन के बराबर।
कथानक Zor निर्दोष लोगों को माफिया और राजनेताओं द्वारा लक्षित किया जा रहा है ताकि उन्हें आतंकवादी बना दिया जा सके। अर्जुन Sunny Deol एक photo journalist, police commissioner Anupam Kher का इकलौता बेटा है और अपनी माँ, छोटी बहन और दादी के साथ खुश है। वह आरती Sushmita Sen से मिलता है, जो एक छोटे दैनिक में एक लो प्रोफाइल रिपोर्टर है जो एक प्रसिद्ध रिपोर्टर के रूप में नाम बनाना चाहती है और दोनों प्यार में पड़ जाते हैं। दोनों शादी करने का फैसला करते हैं, लेकिन एक समस्या है। अर्जुन आरती से कहता है कि उन्हें शादी करने से पहले अपने करीबी दोस्त इकबाल मिलिंद गुनाजी को, जो एक पूर्व सेना कप्तान विस्फोटक विशेषज्ञ से अनुमोदन की प्रतीक्षा करनी होगी। इस बीच अर्जुन के पिता पर एक अज्ञात आतंकवादी को छोड़ देने और देशद्रोही घोषित करने का आरोप लगाया जाता है। अर्जुन की बहन की सगाई के दौरान इकबाल भी अर्जुन के घर पर मौजूद था, जबकि पुलिस कमिश्नर को गिरफ्तार कर रही थी। अर्जुन जानता है कि यह उसके पिता के खिलाफ एक साजिश है और वह लापता आतंकवादी को खोजने और अपने पिता की गरिमा को बहाल करने की साजिश के पीछे के लोगों को पकड़ने के लिए निकल पड़ता है। इस बीच इकबाल बिना किसी सुराग के अर्जुन का घर छोड़ देता है। इससे अर्जुन को इकबाल पर शक होता है और वह कश्मीर चला जाता है। वह वहां एक आतंकवादी हमले से बच गया और उसने पाया कि इकबाल उस समूह का नेता है जिसने उस पर हमला किया था। इकबाल अर्जुन को बताता है कि वह एक देशभक्त आर्मी कैप्टन से आतंकवादी क्यों बना। इकबाल का एक परिवार और पत्नी थी जिसे वह किसी भी चीज़ से ज़्यादा प्यार करता था। हालांकि उसने उन्हें अपने गांव में एक सांप्रदायिक दंगे में खो दिया और एक सांप्रदायिक नेता शाह आलम ओमपुरी उसे सैकड़ों युवाओं के साथ ले गया ताकि उन्हें नष्ट करने वाले लोगों के खिलाफ लड़ने के लिए तैयार किया जा सके। उनका गांव धीरे धीरे इकबाल देशद्रोही और अंततः एक आतंकवादी समूह का नेता बन जाता है। इकबाल की कहानी सुनने के बाद अर्जुन ने उसे समझाया कि यह सब इकबाल को आतंकवादी बनाने की साजिश है क्योंकि वह भारतीय सेना में सेवारत विस्फोटकों का विशेषज्ञ था और अपने देश और अपने लोगों को नष्ट करने के लिए विस्फोटक बनाने के लिए अपने कौशल का उपयोग करने के लिए इकबाल अंत में अर्जुन को मदद की पेशकश में समझता है और स्वीकार करता है। यह सुनने के बाद कि इकबाल ने उसे छोड़ दिया है, शाह आलम ने अपने अपराध साथी स्वामी जी को सूचित किया। स्वामी जी अजय के घर जाते हैं और चुप न रहने पर उसके परिवार को ख़त्म करने की धमकी देते हैं। स्वामी और आलम भी इकबाल को मारने के लिए उसकी तलाश कर रहे हैं क्योंकि वह उनके खिलाफ सबूत बनने जा रहा है।
अंत में जब कमिश्नर को अपराधी घोषित किया जाने वाला होता है, अर्जुन बहुत खून खराबे के बाद इकबाल को अदालत में लाता है। अर्जुन न्यायाधीश को स्पष्ट करता है कि यह स्वामी जी और आलम जैसे लोग हैं जो असली देशद्रोही हैं, जो इकबाल जैसे निर्दोष लोगों में से आतंकवादी पैदा करते हैं। इकबाल आलम और स्वामी जी के खिलाफ उसे सबूत देता है। इस प्रकार अदालत इकबाल और आयुक्त को निर्दोष घोषित करती है और उन्हें रिहा कर देती है। आलम को गिरफ्तार कर लिया गया। हालांकि स्वामी जी ने यह कहते हुए देने से इनकार कर दिया कि अगर उन्हें गिरफ्तार किया गया तो उनके अनुयायी हंगामा करेंगे। हालांकि अर्जुन ने अपने मीडिया मित्रों की मदद से एक राष्ट्रीय चैनल पर अदालत की पूरी कार्रवाई का सीधा प्रसारण किया, इसलिए स्वामी जी का खुलासा किया उनके अनुयायियों के लिए वास्तविक प्रकृति। उनके अपने अनुयायियों ने उन्हें पीट पीट कर मार डाला। अर्जुन ने अपने पिता का गौरव लौटाकर अपना मिशन पूरा किया। ढालना Sunny Deol अर्जुन यू के सिंह के रूप में, सुष्मिता सेन आरती के रूप में, मिलिंद गुनाजी इकबाल खान के रूप में, ओमपुरी शाह आलम के रूप में, मोहन आगाशे स्वामी सत्यानंद के रूप में, गोविंद नामदेव केंद्रीय मंत्री के रूप में, अनुपम खेर पुलिस कमिश्नर उदय सिंह के रूप में, दीना पाठक अर्जुन दादी के रूप में, लक्ष्मीकांत बेंड्रे के रूप लक्ष्मीकांत बेंड्रे, बीरू कृष्णन, टीकू तलसानिया अखबार के संपादक के रूप में। गीत संगीत सभी गाने आनंद बख्शी के गीतों के साथ आगोश बैंड द्वारा रचित हैं। गाना नंबर एक मैं कुड़ी अनजानी, इस गाने के गायकार हेमा सरदेसाई हैं और इस गाने के गीतकार आनंद बख्शी हैं। गाना नंबर दो तेरे प्यार में, इस गाने के गायकार शंकर महादेवन और हेमा सरदेसाई हैं और इस गाने को आनंद बख्शी ने लिखा है। गाना नंबर तीन पहली पहली बार, इस गाने के गायकार अनुराधा श्रीराम और गोपाल राय हैं और इस गाने के गीतकार महबूब हैं। गाना नंबर चार कोई देख रहा, इस गाने के गायकार उदित नारायण और कविता कृष्णमूर्ति हैं और इस गाने के गीतकार रविंदर लाल रावल हैं। गाना नंबर पाँच जोर देखो, इस गाने के गायकार गोपाल राय हैं और इस गाने के गीतकार शालीन शर्मा हैं। गाना नंबर छः गम ना करो, इस गाने के गायकार सोनू निगम और कविता कृष्णमूर्ति हैं और इस गाने के गीतकार आनंद बख्शी हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।
नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको ज़ोर मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। ज़ोर फिल्म, ज़ोर अनुवाद ताकत, विवेक कुमार द्वारा निर्मित और संगीत सिवन द्वारा निर्देशित उन्नीस सौ अट्ठानवे की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन फिल्म है। इसमें Sunny Deol, Sushmita Sen, मिलिंद गुनाजी और ओमपुरी हैं। तेरह फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे को नाटकीय रूप से रिलीज हुई। यह एक व्यावसायिक विफलता थी। निर्देशक संगीत सिवन द्वारा लिखित एन महाराजन, कहानी पटकथा संजय मासूम, संवाद द्वारा निर्मित विवेक कुमार, अभिनीत Sunny Deol, Sushmita Sen, मिलिंद गुनाजी, ओमपुरी, छायांकन जीवा द्वारा संपादित ए श्रीकर प्रसाद, संगीत दिया है गाने Aghosh band, background score Vidyasagar, production company Vicky films द्वारा वितरित ईरोज एंटरटेनमेंट। रिलीज की तारीख तेरह फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे, भारत। कार्यकारी समय एक सौ पचपन मिनट। देश भारत, भाषा हिंदी। बॉक्स ऑफिस पंद्रह करोड़, दो हज़ार बीस में सत्तावन करोड़ या यूएस डॉलर सात पॉइंट दो मिलियन के बराबर। कथानक जोर निर्दोष लोगों को माफिया और राजनेताओं द्वारा लक्षित किया जा रहा है ताकि उन्हें आतंकवादी बना दिया जा सके। अर्जुन Sunny Deol एक photo journalist police commissioner Anupam Kher का इकलौता बेटा है और अपनी माँ, छोटी बहन और दादी के साथ खुश है। वह आरती सुष्मिता सेन से मिलता है, जो एक छोटे दैनिक में एक लो प्रोफाइल रिपोर्टर है जो एक प्रसिद्ध रिपोर्टर के रूप में नाम बनाना चाहती है और दोनों प्यार में पड़ जाते हैं। दोनों शादी करने का फैसला करते हैं, लेकिन एक समस्या है। अर्जुन आरती से कहता है कि उन्हें शादी करने से पहले अपने करीबी दोस्त इकबाल मिलिंद गुनाजी को, जो एक पूर्व सेना कप्तान विस्फोटक विशेषज्ञ से अनुमोदन की प्रतीक्षा करनी होगी। इस बीच अर्जुन के पिता पर एक अज्ञात आतंकवादी को छोड़ देने और देशद्रोही घोषित करने का आरोप लगाया जाता है। अर्जुन की बहन की सगाई के दौरान इकबाल भी अर्जुन के घर पर मौजूद था, जबकि पुलिस कमिश्नर को गिरफ्तार कर रही थी।
अर्जुन जानता है कि यह उसके पिता के खिलाफ एक साजिश है और वह लापता आतंकवादी को खोजने और अपने पिता की गरिमा को बहाल करने की साजिश के पीछे के लोगों को पकड़ने के लिए निकल पड़ता है। इस बीच इकबाल बिना किसी सुराग के अर्जुन का घर छोड़ देता है। इससे अर्जुन को इकबाल पर शक होता है और वह कश्मीर चला जाता है। वह वहाँ एक आतंकवादी हमले से बच गया और उसने पाया कि इकबाल उस समूह का नेता है जिसने उस पर हमला किया था। इकबाल अर्जुन को बताता है कि वह एक देशभक्त आर्मी कैप्टन से आतंकवादी क्यों बना। इकबाल का एक परिवार और पत्नी थी जिसे वह किसी भी चीज़ से ज़्यादा प्यार करता था। हालांकि उसने उन्हें अपने गांव में एक सांप्रदायिक दंगे में खो दिया और एक सांप्रदायिक नेता शाह आलम ओमपुरी उसे सैकड़ों युवाओं के साथ ले गया ताकि उन्हें नष्ट करने वाले लोगों के खिलाफ लड़ने के लिए तैयार किया जा सके। उनका गांव धीरे धीरे इकबाल देशद्रोही और अंततः एक आतंकवादी समूह का नेता बन जाता है। इकबाल की कहानी सुनने के बाद अर्जुन ने उसे समझाया कि यह सब इकबाल को आतंकवादी बनाने की साजिश है क्योंकि वह भारतीय सेना में सेवारत विस्फोटकों का विशेषज्ञ था और अपने देश और अपने लोगों को नष्ट करने के लिए विस्फोटक बनाने के लिए अपने कौशल का उपयोग करने के लिए इकबाल अंत में अर्जुन को मदद की पेशकश में समझता है और स्वीकार करता है। यह सुनने के बाद कि इकबाल ने उसे छोड़ दिया है, शाह आलम ने अपने अपराध साथी स्वामी जी को सूचित किया। स्वामी जी अजय के घर जाते हैं और चुप न रहने पर उसके परिवार को ख़त्म करने की धमकी देते हैं। स्वामी और आलम भी इकबाल को मारने के लिए उसकी तलाश कर रहे हैं क्योंकि वह उनके खिलाफ सबूत बनने जा रहा है। अंत में जब कमिश्नर को अपराधी घोषित किया जाने वाला होता है, अर्जुन बहुत खून खराबे के बाद इकबाल को अदालत में लाता है। अर्जुन न्यायाधीश को स्पष्ट करता है कि यह स्वामी जी और आलम जैसे लोग हैं जो असली देशद्रोही हैं, जो इकबाल जैसे निर्दोष लोगों में से आतंकवादी पैदा करते हैं। इकबाल आलम और स्वामी जी के खिलाफ उसे सबूत देता है। इस प्रकार अदालत इकबाल और आयुक्त को निर्दोष घोषित करती है और उन्हें रिहा कर देती है। आलम को गिरफ्तार कर लिया गया। हालांकि स्वामी जी ने यह कहते हुए देने से इनकार कर दिया कि अगर उन्हें गिरफ्तार किया गया तो उनके अनुयायी हंगामा करेंगे। हालांकि अर्जुन ने अपने मीडिया मित्रों की मदद से एक राष्ट्रीय चैनल पर अदालत की पूरी कार्रवाई का सीधा प्रसारण किया, इसलिए स्वामी जी का खुलासा किया उनके अनुयायियों के लिए वास्तविक प्रकृति। उनके अपने अनुयायियों ने उन्हें पीट पीट कर मार डाला। अर्जुन ने अपने पिता का गौरव लौटाकर अपना मिशन पूरा किया। ढालना Sunny Deol अर्जुन यू के सिंह के रूप में, सुष्मिता सेन आरती के रूप में, मिलिंद गुनाजी इकबाल खान के रूप में, ओमपुरी शाह आलम के रूप में, मोहन आगाशे स्वामी सत्यानंद के रूप में, गोविंद नामदेव केंद्रीय मंत्री के रूप में, अनुपम खेर पुलिस कमिश्नर उदय सिंह के रूप में, दीना पाठक अर्जुन दादी के रूप में, लक्ष्मीकांत बेंड्रे के रूप लक्ष्मीकांत बेंड्रे, बीरू कृष्णन, टीकू तलसानिया अखबार के संपादक के रूप में। गीत संगीत सभी गाने आनंद बख्शी के गीतों के साथ आगोश बैंड द्वारा रचित हैं। गाना नंबर एक मैं कुड़ी अनजानी, इस गाने के गायकार हेमा सरदेसाई हैं और इस गाने के गीतकार आनंद बख्शी हैं। गाना नंबर दो तेरे प्यार में, इस गाने के गायकार शंकर महादेवन और हेमा सरदेसाई हैं और इस गाने को आनंद बख्शी ने लिखा है। गाना नंबर तीन पहली पहली बार, इस गाने के गायकार अनुराधा श्री राम और गोपाल राय हैं और इस गाने के गीतकार महबूब हैं। गाना नंबर चार कोई देख रहा, इस गाने के गायकार उदित नारायण और कविता कृष्णमूर्ति हैं और इस गाने के गीतकार रविंदर लाल रावल हैं। गाना नंबर पाँच जोर देखो, इस गाने के गायकार गोपाल राय हैं और इस गाने के गीतकार शालीन शर्मा हैं। गाना नंबर छः गम ना करो, इस गाने के गायकार सोनू निगम और कविता कृष्णमूर्ति हैं और इस गाने के गीतकार आनंद बख्शी हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको ज़ोर मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। ज़ोर फिल्म, ज़ोर अनुवाद ताकत, विवेक कुमार द्वारा निर्मित और संगीत सिवन द्वारा निर्देशित उन्नीस सौ अट्ठानवे की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन फिल्म है। इसमें Sunny Deol, Sushmita Sen, मिलिंद गुनाजी और ओमपुरी हैं। तेरह फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे को नाटकीय रूप से रिलीज हुई। यह एक व्यावसायिक विफलता थी। निर्देशक संगीत सिवन द्वारा लिखित एन महाराजन, कहानी पटकथा संजय मासूम संवाद द्वारा निर्मित विवेक कुमार अभिनीत Sunny Deol, Sushmita Sen, मिलिंद गुनाजी, ओमपुरी छायांकन जीवा द्वारा संपादित ए श्रीकर प्रसाद संगीत दिया है गाने Aghosh band background score Vidyasagar production company Vicky films द्वारा वितरित ईरोज एंटरटेनमेंट रिलीज़ की तारीख तेरह फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे भारत। कार्यकारी समय एक सौ पचपन मिनट देश भारत भाषा हिंदी। बॉक्स ऑफ़िस पंद्रह करोड़ 2020 में सत्तावन करोड़ या यूएस डॉलर सात पॉइंट दो मिलियन के बराबर। कथानक ज़ोर निर्दोष लोगों को माफिया और राजनेताओं द्वारा लक्षित किया जा रहा है ताकि उन्हें आतंकवादी बना दिया जा सके। अर्जुन Sunny Deol एक photo journalist police commissioner Anupam Kher का इकलौता बेटा है और अपनी माँ, छोटी बहन और दादी के साथ खुश है। वह आरती Sushmita Sen से मिलता है, जो एक छोटे दैनिक में एक लो प्रोफ़ाइल रिपोर्टर है, जो एक प्रसिद्ध रिपोर्टर के रूप में नाम बनाना चाहती है और दोनों प्यार में पड़ जाते हैं। दोनों शादी करने का फैसला करते हैं, लेकिन एक समस्या है। अर्जुन आरती से कहता है कि उन्हें शादी करने से पहले अपने करीबी दोस्त इकबाल मिलिंद गुनाजी को, जो एक पूर्व सेना कप्तान विस्फोटक विशेषज्ञ से अनुमोदन की प्रतीक्षा करनी होगी। इस बीच अर्जुन के पिता पर एक अज्ञात आतंकवादी को छोड़ देने और देशद्रोही घोषित करने का आरोप लगाया जाता है। अर्जुन की बहन की सगाई के दौरान इकबाल भी अर्जुन के घर पर मौजूद था, जबकि पुलिस कमिश्नर को गिरफ़्तार कर रही थी। अर्जुन जानता है कि यह उसके पिता के खिलाफ एक साजिश है और वह लापता आतंकवादी को खोजने और अपने पिता की गरिमा को बहाल करने की साजिश के पीछे के लोगों को पकड़ने के लिए निकल पड़ता है। इस बीच इकबाल बिना किसी सुराग के अर्जुन का घर छोड़ देता है। इससे अर्जुन को इकबाल पर शक होता है और वह कश्मीर चला जाता है। वह वहाँ एक आतंकवादी हमले से बच गया और उसने पाया कि इकबाल उस समूह का नेता है जिसने उस पर हमला किया था। इकबाल अर्जुन को बताता है कि वह एक देशभक्त आर्मी कैप्टन से आतंकवादी क्यों बना। इकबाल का एक परिवार और पत्नी थी जिसे वह किसी भी चीज़ से ज़्यादा प्यार करता था। हालाँकि उसने उन्हें अपने गाँव में एक सांप्रदायिक दंगे में खो दिया और एक सांप्रदायिक नेता शाह आलम ओमपुरी उसे सैकड़ों युवाओं के साथ ले गया ताकि उन्हें नष्ट करने वाले लोगों के खिलाफ लड़ने के लिए तैयार किया जा सके। उनका गाँव धीरे धीरे इकबाल देशद्रोही और अंततः एक आतंकवादी समूह का नेता बन जाता है।
इकबाल की कहानी सुनने के बाद अर्जुन ने उसे समझाया कि यह सब इकबाल को आतंकवादी बनाने की साजिश है, क्योंकि वह भारतीय सेना में सेवारत विस्फोटकों का विशेषज्ञ था और अपने देश और अपने लोगों को नष्ट करने के लिए विस्फोटक बनाने के लिए अपने कौशल का उपयोग करने के लिए इकबाल अंत में अर्जुन को मदद की पेशकश में समझता है और स्वीकार करता है। यह सुनने के बाद कि इकबाल ने उसे छोड़ दिया है, शाह आलम ने अपने अपराध साथी स्वामी जी को सूचित किया। स्वामी जी अजय के घर जाते हैं और चुप ना रहने पर उसके परिवार को ख़त्म करने की धमकी देते हैं। स्वामी और आलम भी इकबाल को मारने के लिए उसकी तलाश कर रहे हैं, क्योंकि वह उनके खिलाफ सबूत बनने जा रहा है। अंत में जब कमिश्नर को अपराधी घोषित किया जाने वाला होता है, अर्जुन बहुत खून खराबे के बाद इकबाल को अदालत में लाता है। अर्जुन न्यायाधीश को स्पष्ट करता है कि यह स्वामी जी और आलम जैसे लोग हैं जो असली देशद्रोही हैं, जो इकबाल जैसे निर्दोष लोगों में से आतंकवादी पैदा करते हैं। इकबाल आलम और स्वामी जी के खिलाफ उसे सबूत देता है। इस प्रकार अदालत इकबाल और आयुक्त को निर्दोष घोषित करती है और उन्हें रिहा कर देती है। आलम को गिरफ्तार कर लिया गया। हालांकि स्वामी जी ने यह कहते हुए देने से इनकार कर दिया कि अगर उन्हें गिरफ्तार किया गया तो उनके अनुयायी हंगामा करेंगे। हालांकि अर्जुन ने अपने मीडिया मित्रों की मदद से एक राष्ट्रीय चैनल पर अदालत की पूरी कार्रवाई का सीधा प्रसारण किया, इसलिए स्वामी जी का खुलासा किया उनके अनुयायियों के लिए वास्तविक प्रकृति। उनके अपने अनुयायियों ने उन्हें पीट पीट कर मार डाला। अर्जुन ने अपने पिता का गौरव लौटाकर अपना मिशन पूरा किया। ढालना Sunny Deol अर्जुन यू के सिंह के रूप में, सुष्मिता सेन आरती के रूप में, मिलिंद गुनाजी इकबाल खान के रूप में, ओमपुरी शाह आलम के रूप में, मोहन आगाशे स्वामी सत्यानंद के रूप में, गोविंद नामदेव केंद्रीय मंत्री के रूप में, अनुपम खेर पुलिस कमिश्नर उदय सिंह के रूप में, दीना पाठक अर्जुन दादी के रूप में, लक्ष्मीकांत बेंद्रे के रूप लक्ष्मीकांत बेंद्रे, बीरू कृष्णन, टीकू तलसानिया अखबार के संपादक के रूप में। गीत संगीत सभी गाने आनंद बख्शी के गीतों के साथ आगोश बैंड द्वारा रचित हैं। गाना नंबर एक मैं कुड़ी अनजानी, इस गाने के गायकार हेमा सरदेसाई हैं और इस गाने के गीतकार आनंद बख्शी हैं। गाना नंबर दो तेरे प्यार में, इस गाने के गायकार शंकर महादेवन और हेमा सरदेसाई हैं और इस गाने को आनंद बख्शी ने लिखा है। गाना नंबर तीन पहली पहली बार, इस गाने के गायकार अनुराधा श्रीराम और गोपाल राय हैं और इस गाने के गीतकार महबूब हैं। गाना नंबर चार कोई देख रहा, इस गाने के गायकार उदित नारायण और कविता कृष्णमूर्ति हैं और इस गाने के गीतकार रविंद्र लाल रावल हैं।
गाना नंबर पाँच, जोर देखो। इस गाने के गायकार गोपाल राय हैं और इस गाने के गीतकार शालीन शर्मा हैं। गाना नंबर छः, गम ना करो। इस गाने के गायकार सोनू निगम और कविता कृष्णमूर्ति हैं और इस गाने के गीतकार आनंद बख्शी हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको ज़ोर मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। ज़ोर फिल्म, ज़ोर अनुवाद ताकत, विवेक कुमार द्वारा निर्मित और संगीत सिवन द्वारा निर्देशित उन्नीस सौ अट्ठानवे की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन फिल्म है। इसमें Sunny Deol, Sushmita Sen, मिलिंद गुनाजी और ओमपुरी हैं। तेरह फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे को नाटकीय रूप से रिलीज हुई। यह एक व्यावसायिक विफलता थी। निर्देशक संगीत सिवन द्वारा लिखित एन महाराजन, कहानी पटकथा संजय मासूम, संवाद द्वारा निर्मित विवेक कुमार, अभिनीत Sunny Deol, Sushmita Sen, मिलिंद गुनाजी, ओमपुरी, छायांकन जीवा द्वारा संपादित ए श्रीकर प्रसाद, संगीत दिया है गाने Aghosh band, background score Vidyasagar, production company Vicky films द्वारा वितरित ईरोज एंटरटेनमेंट। रिलीज की तारीख तेरह फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे, भारत। कार्यकारी समय एक सौ पचपन मिनट। देश भारत, भाषा हिंदी। बॉक्स ऑफिस पंद्रह करोड़, दो हज़ार बीस में सत्तावन करोड़ या यूएस डॉलर सात पॉइंट दो मिलियन के बराबर। कथानक जोर निर्दोष लोगों को माफिया और राजनेताओं द्वारा लक्षित किया जा रहा है ताकि उन्हें आतंकवादी बना दिया जा सके। अर्जुन Sunny Deol एक photo journalist police commissioner Anupam Kher का इकलौता बेटा है और अपनी माँ, छोटी बहन और दादी के साथ खुश है। वह आरती Sushmita Sen से मिलता है, जो एक छोटे दैनिक में एक लो प्रोफाइल रिपोर्टर है जो एक प्रसिद्ध रिपोर्टर के रूप में नाम बनाना चाहती है और दोनों प्यार में पड़ जाते हैं।
दोनों शादी करने का फैसला करते हैं, लेकिन एक समस्या है। अर्जुन आरती से कहता है कि उन्हें शादी करने से पहले अपने करीबी दोस्त इकबाल मिलिंद गुनाजी को, जो एक पूर्व सेना कप्तान विस्फोटक विशेषज्ञ से अनुमोदन की प्रतीक्षा करनी होगी। इस बीच अर्जुन के पिता पर एक अज्ञात आतंकवादी को छोड़ देने और देशद्रोही घोषित करने का आरोप लगाया जाता है। अर्जुन की बहन की सगाई के दौरान इकबाल भी अर्जुन के घर पर मौजूद था, जबकि पुलिस कमिश्नर को गिरफ्तार कर रही थी। अर्जुन जानता है कि यह उसके पिता के खिलाफ एक साजिश है और वह लापता आतंकवादी को खोजने और अपने पिता की गरिमा को बहाल करने की साजिश के पीछे के लोगों को पकड़ने के लिए निकल पड़ता है। इस बीच इकबाल बिना किसी सुराग के अर्जुन का घर छोड़ देता है। इससे अर्जुन को इकबाल पर शक होता है और वह कश्मीर चला जाता है। वह वहाँ एक आतंकवादी हमले से बच गया और उसने पाया कि इकबाल उस समूह का नेता है जिसने उस पर हमला किया था। इकबाल अर्जुन को बताता है कि वह एक देशभक्त आर्मी कैप्टन से आतंकवादी क्यों बना। इकबाल का एक परिवार और पत्नी थी जिसे वह किसी भी चीज़ से ज़्यादा प्यार करता था। हालांकि उसने उन्हें अपने गांव में एक सांप्रदायिक दंगे में खो दिया और एक सांप्रदायिक नेता शाह आलम ओमपुरी उसे सैकड़ों युवाओं के साथ ले गया ताकि उन्हें नष्ट करने वाले लोगों के खिलाफ लड़ने के लिए तैयार किया जा सके। उनका गांव धीरे धीरे इकबाल देशद्रोही और अंततः एक आतंकवादी समूह का नेता बन जाता है। इकबाल की कहानी सुनने के बाद अर्जुन ने उसे समझाया कि यह सब इकबाल को आतंकवादी बनाने की साजिश है, क्योंकि वह भारतीय सेना में सेवारत विस्फोटकों का विशेषज्ञ था और अपने देश और अपने लोगों को नष्ट करने के लिए विस्फोटक बनाने के लिए अपने कौशल का उपयोग करने के लिए। इकबाल अंत में अर्जुन को मदद की पेशकश में समझता है और स्वीकार करता है। यह सुनने के बाद कि इकबाल ने उसे छोड़ दिया है, शाह आलम ने अपने अपराध साथी स्वामी जी को सूचित किया। स्वामी जी अजय के घर जाते हैं और चुप न रहने पर उसके परिवार को ख़त्म करने की धमकी देते हैं। स्वामी और आलम भी इकबाल को मारने के लिए उसकी तलाश कर रहे हैं क्योंकि वह उनके खिलाफ सबूत बनने जा रहा है। अंत में जब कमिश्नर को अपराधी घोषित किया जाने वाला होता है, अर्जुन बहुत खून खराबे के बाद इकबाल को अदालत में लाता है। अर्जुन न्यायाधीश को स्पष्ट करता है कि यह स्वामी जी और आलम जैसे लोग हैं जो असली देशद्रोही हैं, जो इकबाल जैसे निर्दोष लोगों में से आतंकवादी पैदा करते हैं। इकबाल आलम और स्वामी जी के खिलाफ उसे सबूत देता है। इस प्रकार अदालत इकबाल और आयुक्त को निर्दोष घोषित करती है और उन्हें रिहा कर देती है। आलम को गिरफ्तार कर लिया गया। हालांकि स्वामी जी ने यह कहते हुए देने से इनकार कर दिया कि अगर उन्हें गिरफ्तार किया गया तो उनके अनुयायी हंगामा करेंगे। हालांकि अर्जुन ने अपने मीडिया मित्रों की मदद से एक राष्ट्रीय चैनल पर अदालत की पूरी कार्रवाई का सीधा प्रसारण किया, इसलिए स्वामी जी का खुलासा किया उनके अनुयायियों के लिए वास्तविक प्रकृति। उनके अपने अनुयायियों ने उन्हें पीट पीट कर मार डाला। अर्जुन ने अपने पिता का गौरव लौटाकर अपना मिशन पूरा किया। ढालना Sunny Deol अर्जुन यू के सिंह के रूप में, सुष्मिता सेन आरती के रूप में, मिलिंद गुनाजी इकबाल खान के रूप में, ओमपुरी शाह आलम के रूप में, मोहन आगाशे स्वामी सत्यानंद के रूप में, गोविंद नामदेव केंद्रीय मंत्री के रूप में, अनुपम खेर पुलिस कमिश्नर उदय सिंह के रूप में, दीना पाठक अर्जुन दादी के रूप में, लक्ष्मीकांत बेंद्रे के रूप लक्ष्मीकांत बेंद्रे, बीरू कृष्णन, टीकू तलसानिया अखबार के संपादक के रूप में। गीत संगीत सभी गाने आनंद बख्शी के गीतों के साथ आगोश बैंड द्वारा रचित हैं। गाना नंबर एक मैं कुड़ी अनजानी, इस गाने के गायकार हेमा सरदेसाई हैं और इस गाने के गीतकार आनंद बख्शी हैं। गाना नंबर दो तेरे प्यार में, इस गाने के गायकार शंकर महादेवन और हेमा सरदेसाई हैं और इस गाने को आनंद बख्शी ने लिखा है। गाना नंबर तीन पहली पहली बार, इस गाने के गायकार अनुराधा श्री राम और गोपाल राय हैं और इस गाने के गीतकार महबूब हैं। गाना नंबर चार कोई देख रहा, इस गाने के गायकार उदित नारायण और कविता कृष्णमूर्ति हैं और इस गाने के गीतकार रविंद्र लाल रावल हैं। गाना नंबर पाँच जोर देखो, इस गाने के गायकार गोपाल राय हैं और इस गाने के गीतकार शालीन शर्मा हैं। गाना नंबर छः गम ना करो, इस गाने के गायकार सोनू निगम और कविता कृष्णमूर्ति हैं और इस गाने के गीतकार आनंद बख्शी हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Zor मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद।
Zor film Zor अनुवाद ताकत विवेक कुमार द्वारा निर्मित और संगीत सिवन द्वारा निर्देशित उन्नीस सौ अट्ठानवे की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन फ़िल्म है। इसमें Sunny Deol, सुष्मिता सेन, मिलिंद गुनाजी और ओमपुरी हैं। तेरह फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे को नाटकीय रूप से रिलीज़ हुई। यह एक व्यावसायिक विफलता थी। निर्देशक संगीत सिवन द्वारा लिखित एन महाराजन, कहानी पटकथा संजय मासूम संवाद द्वारा निर्मित विवेक कुमार, अभिनीत Sunny Deol, सुष्मिता सेन, मिलिंद गुनाजी, ओमपुरी, छायांकन जीवा द्वारा संपादित ए श्रीकर प्रसाद, संगीत दिया है गाने Aghosh band, background score Vidyasagar, production company Vicky films द्वारा वितरित ईरोज एंटरटेनमेंट। रिलीज़ की तारीख तेरह फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे, भारत। कार्यकारी समय एक सौ पचपन मिनट। देश भारत, भाषा हिंदी। बॉक्स ऑफिस पंद्रह करोड़, 2020 में सत्तावन करोड़ या यूएस डॉलर सात पॉइंट दो मिलियन के बराबर। कथानक ज़ोर निर्दोष लोगों को माफिया और राजनेताओं द्वारा लक्षित किया जा रहा है ताकि उन्हें आतंकवादी बना दिया जा सके। अर्जुन Sunny Deol एक photo journalist, police commissioner Anupam Kher का इकलौता बेटा है और अपनी माँ, छोटी बहन और दादी के साथ खुश है। वह आरती सुष्मिता सेन से मिलता है, जो एक छोटे दैनिक में एक लो प्रोफ़ाइल रिपोर्टर है, जो एक प्रसिद्ध रिपोर्टर के रूप में नाम बनाना चाहती है और दोनों प्यार में पड़ जाते हैं। दोनों शादी करने का फैसला करते हैं, लेकिन एक समस्या है। अर्जुन आरती से कहता है कि उन्हें शादी करने से पहले अपने करीबी दोस्त इकबाल मिलिंद गुनाजी को, जो एक पूर्व सेना कप्तान विस्फोटक विशेषज्ञ से अनुमोदन की प्रतीक्षा करनी होगी। इस बीच अर्जुन के पिता पर एक अज्ञात आतंकवादी को छोड़ देने और देशद्रोही घोषित करने का आरोप लगाया जाता है। अर्जुन की बहन की सगाई के दौरान इकबाल भी अर्जुन के घर पर मौजूद था, जबकि पुलिस कमिश्नर को गिरफ़्तार कर रही थी। अर्जुन जानता है कि यह उसके पिता के खिलाफ एक साजिश है और वह लापता आतंकवादी को खोजने और अपने पिता की गरिमा को बहाल करने की साजिश के पीछे के लोगों को पकड़ने के लिए निकल पड़ता है। इस बीच इकबाल बिना किसी सुराग के अर्जुन का घर छोड़ देता है। इससे अर्जुन को इकबाल पर शक होता है और वह कश्मीर चला जाता है। वह वहाँ एक आतंकवादी हमले से बच गया और उसने पाया कि इकबाल उस समूह का नेता है जिसने उस पर हमला किया था। इकबाल अर्जुन को बताता है कि वह एक देशभक्त आर्मी कैप्टन से आतंकवादी क्यों बना। इकबाल का एक परिवार और पत्नी थी, जिसे वह किसी भी चीज़ से ज़्यादा प्यार करता था। हालाँकि उसने उन्हें अपने गाँव में एक सांप्रदायिक दंगे में खो दिया और एक सांप्रदायिक नेता शाह आलम ओमपुरी उसे सैकड़ों युवाओं के साथ ले गया ताकि उन्हें नष्ट करने वाले लोगों के खिलाफ लड़ने के लिए तैयार किया जा सके। उनका गाँव धीरे धीरे इकबाल देशद्रोही और अंततः एक आतंकवादी समूह का नेता बन जाता है। इकबाल की कहानी सुनने के बाद अर्जुन ने उसे समझाया कि यह सब इकबाल को आतंकवादी बनाने की साजिश है, क्योंकि वह भारतीय सेना में सेवारत विस्फोटकों का विशेषज्ञ था और अपने देश और अपने लोगों को नष्ट करने के लिए विस्फोटक बनाने के लिए अपने कौशल का उपयोग करने के लिए इकबाल अंत में अर्जुन को मदद की पेशकश में समझता है और स्वीकार करता है। यह सुनने के बाद कि इकबाल ने उसे छोड़ दिया है, शाह आलम ने अपने अपराध साथी स्वामी जी को सूचित किया। स्वामी जी अजय के घर जाते हैं और चुप न रहने पर उसके परिवार को ख़त्म करने की धमकी देते हैं। स्वामी और आलम भी इकबाल को मारने के लिए उसकी तलाश कर रहे हैं, क्योंकि वह उनके खिलाफ सबूत बनने जा रहा है। अंत में जब कमिश्नर को अपराधी घोषित किया जाने वाला होता है, अर्जुन बहुत खून खराबे के बाद इकबाल को अदालत में लाता है। अर्जुन न्यायाधीश को स्पष्ट करता है कि यह स्वामी जी और आलम जैसे लोग हैं जो असली देशद्रोही हैं, जो इकबाल जैसे निर्दोष लोगों में से आतंकवादी पैदा करते हैं। इकबाल आलम और स्वामी जी के खिलाफ उसे सबूत देता है। इस प्रकार अदालत इकबाल और आयुक्त को निर्दोष घोषित करती है और उन्हें रिहा कर देती है। आलम को गिरफ्तार कर लिया गया। हालाँकि स्वामी जी ने यह कहते हुए देने से इनकार कर दिया कि अगर उन्हें गिरफ्तार किया गया तो उनके अनुयायी हंगामा करेंगे। हालाँकि अर्जुन ने अपने मीडिया मित्रों की मदद से एक राष्ट्रीय चैनल पर अदालत की पूरी कार्रवाई का सीधा प्रसारण किया, इसलिए स्वामी जी का खुलासा किया उनके अनुयायियों के लिए वास्तविक प्रकृति। उनके अपने अनुयायियों ने उन्हें पीट पीट कर मार डाला। अर्जुन ने अपने पिता का गौरव लौटाकर अपना मिशन पूरा किया। ढालना Sunny Deol अर्जुन यू के सिंह के रूप में, सुष्मिता सेन आरती के रूप में, मिलिंद गुनाजी इकबाल खान के रूप में, ओमपुरी शाह आलम के रूप में, मोहन आगाशे स्वामी सत्यानंद के रूप में, गोविंद नामदेव केंद्रीय मंत्री के रूप में, अनुपम खेर पुलिस कमिश्नर उदय सिंह के रूप में, दीना पाठक अर्जुन दादी के रूप में, लक्ष्मीकांत बेंद्रे के रूप लक्ष्मीकांत बेंद्रे, बीरू कृष्णन टीकू तलसानिया अखबार के संपादक के रूप में।
गीत संगीत। सभी गाने आनंद बख्शी के गीतों के साथ आगोश बैंड द्वारा रचित हैं। गाना नंबर एक, मैं कुड़ी अनजानी, इस गाने के गायकार हेमा सरदेसाई हैं और इस गाने के गीतकार आनंद बख्शी हैं। गाना नंबर दो, तेरे प्यार में, इस गाने के गायकार शंकर महादेवन और हेमा सरदेसाई हैं और इस गाने को आनंद बख्शी ने लिखा है। गाना नंबर तीन, पहली पहली बार, इस गाने के गायकार अनुराधा श्रीराम और गोपाल राय हैं और इस गाने के गीतकार महबूब हैं। गाना नंबर चार, कोई देख रहा, इस गाने के गायकार उदित नारायण और कविता कृष्णमूर्ति हैं और इस गाने के गीतकार रविंदर लाल रावल हैं। गाना नंबर पाँच, जोर देखो, इस गाने के गायकार गोपाल राय हैं और इस गाने के गीतकार शालीन शर्मा हैं। गाना नंबर छः, गम ना करो, इस गाने के गायकार सोनू निगम और कविता कृष्णमूर्ति हैं और इस गाने के गीतकार आनंद बख्शी हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको ज़ोर मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। ज़ोर फिल्म, ज़ोर अनुवाद ताकत, विवेक कुमार द्वारा निर्मित और संगीत सिवन द्वारा निर्देशित उन्नीस सौ अट्ठानवे की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन फिल्म है। इसमें Sunny Deol, Sushmita Sen, मिलिंद गुनाजी और ओमपुरी हैं। तेरह फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे को नाटकीय रूप से रिलीज हुई। यह एक व्यावसायिक विफलता थी। निर्देशक संगीत सिवन द्वारा लिखित एन महाराजन, कहानी पटकथा संजय मासूम, संवाद द्वारा निर्मित विवेक कुमार, अभिनीत Sunny Deol, Sushmita Sen, मिलिंद गुनाजी, ओमपुरी, छायांकन जीवा द्वारा संपादित ए श्रीकर प्रसाद, संगीत दिया है गाने Aghosh band, background score Vidyasagar, production company Vicky films द्वारा वितरित ईरोज एंटरटेनमेंट। रिलीज की तारीख तेरह फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे, भारत। कार्यकारी समय एक सौ पचपन मिनट। देश भारत, भाषा हिंदी। बॉक्स ऑफिस पंद्रह करोड़, दो हज़ार बीस में सत्तावन करोड़ या यूएस डॉलर सात पॉइंट दो मिलियन के बराबर।
कथानक Zor निर्दोष लोगों को माफिया और राजनेताओं द्वारा लक्षित किया जा रहा है ताकि उन्हें आतंकवादी बना दिया जा सके। अर्जुन Sunny Deol एक photo journalist, police commissioner Anupam Kher का इकलौता बेटा है और अपनी मां, छोटी बहन और दादी के साथ खुश है। वह आरती Sushmita Sen से मिलता है, जो एक छोटे दैनिक में एक लो प्रोफाइल रिपोर्टर है जो एक प्रसिद्ध रिपोर्टर के रूप में नाम बनाना चाहती है और दोनों प्यार में पड़ जाते हैं। दोनों शादी करने का फैसला करते हैं, लेकिन एक समस्या है। अर्जुन आरती से कहता है कि उन्हें शादी करने से पहले अपने करीबी दोस्त इकबाल मिलिंद गुनाजी को, जो एक पूर्व सेना कप्तान विस्फोटक विशेषज्ञ से अनुमोदन की प्रतीक्षा करनी होगी। इस बीच अर्जुन के पिता पर एक अज्ञात आतंकवादी को छोड़ देने और देशद्रोही घोषित करने का आरोप लगाया जाता है। अर्जुन की बहन की सगाई के दौरान इकबाल भी अर्जुन के घर पर मौजूद था, जबकि पुलिस कमिश्नर को गिरफ्तार कर रही थी। अर्जुन जानता है कि यह उसके पिता के खिलाफ एक साजिश है और वह लापता आतंकवादी को खोजने और अपने पिता की गरिमा को बहाल करने की साजिश के पीछे के लोगों को पकड़ने के लिए निकल पड़ता है। इस बीच इकबाल बिना किसी सुराग के अर्जुन का घर छोड़ देता है। इससे अर्जुन को इकबाल पर शक होता है और वह कश्मीर चला जाता है। वह वहां एक आतंकवादी हमले से बच गया और उसने पाया कि इकबाल उस समूह का नेता है जिसने उस पर हमला किया था। इकबाल अर्जुन को बताता है कि वह एक देशभक्त आर्मी कैप्टन से आतंकवादी क्यों बना। इकबाल का एक परिवार और पत्नी थी जिसे वह किसी भी चीज़ से ज़्यादा प्यार करता था। हालांकि उसने उन्हें अपने गांव में एक सांप्रदायिक दंगे में खो दिया और एक सांप्रदायिक नेता शाह आलम ओमपुरी उसे सैकड़ों युवाओं के साथ ले गया ताकि उन्हें नष्ट करने वाले लोगों के खिलाफ लड़ने के लिए तैयार किया जा सके। उनका गांव धीरे धीरे इकबाल देशद्रोही और अंततः एक आतंकवादी समूह का नेता बन जाता है। इकबाल की कहानी सुनने के बाद अर्जुन ने उसे समझाया कि यह सब इकबाल को आतंकवादी बनाने की साजिश है क्योंकि वह भारतीय सेना में सेवारत विस्फोटकों का विशेषज्ञ था और अपने देश और अपने लोगों को नष्ट करने के लिए विस्फोटक बनाने के लिए अपने कौशल का उपयोग करने के लिए इकबाल अंत में अर्जुन को मदद की पेशकश में समझता है और स्वीकार करता है। यह सुनने के बाद कि इकबाल ने उसे छोड़ दिया है, शाह आलम ने अपने अपराध साथी स्वामी जी को सूचित किया। स्वामी जी अजय के घर जाते हैं और चुप न रहने पर उसके परिवार को ख़त्म करने की धमकी देते हैं। स्वामी और आलम भी इकबाल को मारने के लिए उसकी तलाश कर रहे हैं क्योंकि वह उनके खिलाफ सबूत बनने जा रहा है।
अंत में जब कमिश्नर को अपराधी घोषित किया जाने वाला होता है, अर्जुन बहुत खून खराबे के बाद इकबाल को अदालत में लाता है। अर्जुन न्यायाधीश को स्पष्ट करता है कि यह स्वामी जी और आलम जैसे लोग हैं जो असली देशद्रोही हैं, जो इकबाल जैसे निर्दोष लोगों में से आतंकवादी पैदा करते हैं। इकबाल आलम और स्वामी जी के खिलाफ उसे सबूत देता है। इस प्रकार अदालत इकबाल और आयुक्त को निर्दोष घोषित करती है और उन्हें रिहा कर देती है। आलम को गिरफ्तार कर लिया गया। हालांकि स्वामी जी ने यह कहते हुए देने से इनकार कर दिया कि अगर उन्हें गिरफ्तार किया गया तो उनके अनुयायी हंगामा करेंगे। हालांकि अर्जुन ने अपने मीडिया मित्रों की मदद से एक राष्ट्रीय चैनल पर अदालत की पूरी कार्रवाई का सीधा प्रसारण किया, इसलिए स्वामी जी का खुलासा किया उनके अनुयायियों के लिए वास्तविक प्रकृति। उनके अपने अनुयायियों ने उन्हें पीट पीट कर मार डाला। अर्जुन ने अपने पिता का गौरव लौटाकर अपना मिशन पूरा किया। ढालना Sunny Deol अर्जुन यू के सिंह के रूप में, सुष्मिता सेन आरती के रूप में, मिलिंद गुनाजी इकबाल खान के रूप में, ओमपुरी शाह आलम के रूप में, मोहन आगाशे स्वामी सत्यानंद के रूप में, गोविंद नामदेव केंद्रीय मंत्री के रूप में, अनुपम खेर पुलिस कमिश्नर उदय सिंह के रूप में, दीना पाठक अर्जुन दादी के रूप में, लक्ष्मीकांत बेंद्रे के रूप लक्ष्मीकांत बेंद्रे, बीरू कृष्णन, टीकू तलसानिया अखबार के संपादक के रूप में। गीत संगीत सभी गाने आनंद बख्शी के गीतों के साथ आगोश बैंड द्वारा रचित हैं। गाना नंबर एक मैं कुड़ी अनजानी, इस गाने के गायकार हेमा सरदेसाई हैं और इस गाने के गीतकार आनंद बख्शी हैं। गाना नंबर दो तेरे प्यार में, इस गाने के गायकार शंकर महादेवन और हेमा सरदेसाई हैं और इस गाने को आनंद बख्शी ने लिखा है। गाना नंबर तीन पहली पहली बार, इस गाने के गायकार अनुराधा श्री राम और गोपाल राय हैं और इस गाने के गीतकार महबूब हैं। गाना नंबर चार कोई देख रहा, इस गाने के गायकार उदित नारायण और कविता कृष्णमूर्ति हैं और इस गाने के गीतकार रविंद्र लाल रावल हैं। गाना नंबर पाँच जोर देखो, इस गाने के गायकार गोपाल राय हैं और इस गाने के गीतकार शालीन शर्मा हैं। गाना नंबर छः गम ना करो, इस गाने के गायकार सोनू निगम और कविता कृष्णमूर्ति हैं और इस गाने के गीतकार आनंद बख्शी हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।
नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको ज़ोर मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। ज़ोर फिल्म, ज़ोर अनुवाद ताकत, विवेक कुमार द्वारा निर्मित और संगीत सिवन द्वारा निर्देशित उन्नीस सौ अट्ठानवे की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन फिल्म है। इसमें Sunny Deol, Sushmita Sen, मिलिंद गुनाजी और ओमपुरी हैं। तेरह फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे को नाटकीय रूप से रिलीज हुई। यह एक व्यावसायिक विफलता थी। निर्देशक संगीत सिवन द्वारा लिखित एन महाराजन, कहानी पटकथा संजय मासूम, संवाद द्वारा निर्मित विवेक कुमार, अभिनीत Sunny Deol, Sushmita Sen, मिलिंद गुनाजी, ओमपुरी, छायांकन जीवा द्वारा संपादित ए श्रीकर प्रसाद, संगीत दिया है गाने Aghosh band, background score Vidyasagar, production company Vicky films द्वारा वितरित ईरोज एंटरटेनमेंट। रिलीज की तारीख तेरह फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे, भारत। कार्यकारी समय एक सौ पचपन मिनट। देश भारत, भाषा हिंदी। बॉक्स ऑफिस पंद्रह करोड़, दो हज़ार बीस में सत्तावन करोड़ या यूएस डॉलर सात पॉइंट दो मिलियन के बराबर। कथानक जोर निर्दोष लोगों को माफिया और राजनेताओं द्वारा लक्षित किया जा रहा है ताकि उन्हें आतंकवादी बना दिया जा सके। अर्जुन Sunny Deol एक photo journalist police commissioner Anupam Kher का इकलौता बेटा है और अपनी माँ, छोटी बहन और दादी के साथ खुश है। वह आरती सुष्मिता सेन से मिलता है, जो एक छोटे दैनिक में एक लो प्रोफाइल रिपोर्टर है जो एक प्रसिद्ध रिपोर्टर के रूप में नाम बनाना चाहती है और दोनों प्यार में पड़ जाते हैं। दोनों शादी करने का फैसला करते हैं, लेकिन एक समस्या है। अर्जुन आरती से कहता है कि उन्हें शादी करने से पहले अपने करीबी दोस्त इकबाल मिलिंद गुनाजी को, जो एक पूर्व सेना कप्तान विस्फोटक विशेषज्ञ से अनुमोदन की प्रतीक्षा करनी होगी। इस बीच अर्जुन के पिता पर एक अज्ञात आतंकवादी को छोड़ देने और देशद्रोही घोषित करने का आरोप लगाया जाता है। अर्जुन की बहन की सगाई के दौरान इकबाल भी अर्जुन के घर पर मौजूद था, जबकि पुलिस कमिश्नर को गिरफ्तार कर रही थी।
अर्जुन जानता है कि यह उसके पिता के खिलाफ एक साजिश है और वह लापता आतंकवादी को खोजने और अपने पिता की गरिमा को बहाल करने की साजिश के पीछे के लोगों को पकड़ने के लिए निकल पड़ता है। इस बीच इकबाल बिना किसी सुराग के अर्जुन का घर छोड़ देता है। इससे अर्जुन को इकबाल पर शक होता है और वह कश्मीर चला जाता है। वह वहाँ एक आतंकवादी हमले से बच गया और उसने पाया कि इकबाल उस समूह का नेता है जिसने उस पर हमला किया था। इकबाल अर्जुन को बताता है कि वह एक देशभक्त आर्मी कैप्टन से आतंकवादी क्यों बना। इकबाल का एक परिवार और पत्नी थी जिसे वह किसी भी चीज़ से ज़्यादा प्यार करता था। हालांकि उसने उन्हें अपने गांव में एक सांप्रदायिक दंगे में खो दिया और एक सांप्रदायिक नेता शाह आलम ओमपुरी उसे सैकड़ों युवाओं के साथ ले गया ताकि उन्हें नष्ट करने वाले लोगों के खिलाफ लड़ने के लिए तैयार किया जा सके। उनका गांव धीरे धीरे इकबाल देशद्रोही और अंततः एक आतंकवादी समूह का नेता बन जाता है। इकबाल की कहानी सुनने के बाद अर्जुन ने उसे समझाया कि यह सब इकबाल को आतंकवादी बनाने की साजिश है क्योंकि वह भारतीय सेना में सेवारत विस्फोटकों का विशेषज्ञ था और अपने देश और अपने लोगों को नष्ट करने के लिए विस्फोटक बनाने के लिए अपने कौशल का उपयोग करने के लिए इकबाल अंत में अर्जुन को मदद की पेशकश में समझता है और स्वीकार करता है। यह सुनने के बाद कि इकबाल ने उसे छोड़ दिया है, शाह आलम ने अपने अपराध साथी स्वामी जी को सूचित किया। स्वामी जी अजय के घर जाते हैं और चुप न रहने पर उसके परिवार को ख़त्म करने की धमकी देते हैं। स्वामी और आलम भी इकबाल को मारने के लिए उसकी तलाश कर रहे हैं क्योंकि वह उनके खिलाफ सबूत बनने जा रहा है। अंत में जब कमिश्नर को अपराधी घोषित किया जाने वाला होता है, अर्जुन बहुत खून खराबे के बाद इकबाल को अदालत में लाता है। अर्जुन न्यायाधीश को स्पष्ट करता है कि यह स्वामी जी और आलम जैसे लोग हैं जो असली देशद्रोही हैं, जो इकबाल जैसे निर्दोष लोगों में से आतंकवादी पैदा करते हैं। इकबाल आलम और स्वामी जी के खिलाफ उसे सबूत देता है। इस प्रकार अदालत इकबाल और आयुक्त को निर्दोष घोषित करती है और उन्हें रिहा कर देती है। आलम को गिरफ्तार कर लिया गया। हालांकि स्वामी जी ने यह कहते हुए देने से इनकार कर दिया कि अगर उन्हें गिरफ्तार किया गया तो उनके अनुयायी हंगामा करेंगे। हालांकि अर्जुन ने अपने मीडिया मित्रों की मदद से एक राष्ट्रीय चैनल पर अदालत की पूरी कार्रवाई का सीधा प्रसारण किया, इसलिए स्वामी जी का खुलासा किया उनके अनुयायियों के लिए वास्तविक प्रकृति। उनके अपने अनुयायियों ने उन्हें पीट पीट कर मार डाला। अर्जुन ने अपने पिता का गौरव लौटाकर अपना मिशन पूरा किया। ढालना Sunny Deol अर्जुन यू के सिंह के रूप में, सुष्मिता सेन आरती के रूप में, मिलिंद गुनाजी इकबाल खान के रूप में।
ओमपुरी शाह आलम के रूप में, मोहन आगाशे स्वामी सत्यानंद के रूप में, गोविंद नामदेव केंद्रीय मंत्री के रूप में, अनुपम खेर पुलिस कमिश्नर उदय सिंह के रूप में, दीना पाठक अर्जुन दादी के रूप में, लक्ष्मीकांत बेंद्रे के रूप लक्ष्मीकांत बेंद्रे, बीरू कृष्णन, टीकू तलसानिया अखबार के संपादक के रूप में। गीत संगीत सभी गाने आनंद बख्शी के गीतों के साथ आगोश बैंड द्वारा रचित हैं। गाना नंबर एक, मैं कुड़ी अनजानी, इस गाने के गायकार हेमा सरदेसाई हैं और इस गाने के गीतकार आनंद बख्शी हैं। गाना नंबर दो, तेरे प्यार में, इस गाने के गायकार शंकर महादेवन और हेमा सरदेसाई हैं और इस गाने को आनंद बख्शी ने लिखा है। गाना नंबर तीन, पहली पहली बार, इस गाने के गायकार अनुराधा श्रीराम और गोपाल राय हैं और इस गाने के गीतकार महबूब हैं। गाना नंबर चार, कोई देख रहा, इस गाने के गायकार उदित नारायण और कविता कृष्णमूर्ति हैं और इस गाने के गीतकार रविंदर लाल रावल हैं। गाना नंबर पाँच, जोर देखो, इस गाने के गायकार गोपाल राय हैं और इस गाने के गीतकार शालीन शर्मा हैं। गाना नंबर छः, गम ना करो, इस गाने के गायकार सोनू निगम और कविता कृष्णमूर्ति हैं और इस गाने के गीतकार आनंद बख्शी हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको ज़ोर मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। ज़ोर फिल्म, ज़ोर अनुवाद ताकत, विवेक कुमार द्वारा निर्मित और संगीत सिवन द्वारा निर्देशित उन्नीस सौ अट्ठानवे की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन फिल्म है। इसमें Sunny Deol, Sushmita Sen, मिलिंद गुनाजी और ओमपुरी हैं। तेरह फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे को नाटकीय रूप से रिलीज हुई। यह एक व्यावसायिक विफलता थी।
निर्देशक संगीत सिवन द्वारा लिखित एन महाराजन, कहानी पटकथा संजय मासूम, संवाद द्वारा निर्मित विवेक कुमार, अभिनीत Sunny Deol, Sushmita Sen, मिलिंद गुनाजी, ओमपुरी, छायांकन जीवा द्वारा संपादित ए श्रीकर प्रसाद, संगीत दिया है गाने Aghosh band, background score Vidyasagar, production company Vicky films द्वारा वितरित ईरोज एंटरटेनमेंट। रिलीज की तारीख तेरह फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे, भारत। कार्यकारी समय एक सौ पचपन मिनट। देश भारत, भाषा हिंदी। बॉक्स ऑफिस पंद्रह करोड़, दो हज़ार बीस में सत्तावन करोड़ या यूएस डॉलर सात पॉइंट दो मिलियन के बराबर। कथानक जोर निर्दोष लोगों को माफिया और राजनेताओं द्वारा लक्षित किया जा रहा है ताकि उन्हें आतंकवादी बना दिया जा सके। अर्जुन Sunny Deol एक photo journalist police commissioner Anupam Kher का इकलौता बेटा है और अपनी माँ, छोटी बहन और दादी के साथ खुश है। वह आरती सुष्मिता सेन से मिलता है, जो एक छोटे दैनिक में एक लो प्रोफाइल रिपोर्टर है जो एक प्रसिद्ध रिपोर्टर के रूप में नाम बनाना चाहती है और दोनों प्यार में पड़ जाते हैं। दोनों शादी करने का फैसला करते हैं, लेकिन एक समस्या है। अर्जुन आरती से कहता है कि उन्हें शादी करने से पहले अपने करीबी दोस्त इकबाल मिलिंद गुनाजी को, जो एक पूर्व सेना कप्तान विस्फोटक विशेषज्ञ से अनुमोदन की प्रतीक्षा करनी होगी। इस बीच अर्जुन के पिता पर एक अज्ञात आतंकवादी को छोड़ देने और देशद्रोही घोषित करने का आरोप लगाया जाता है। अर्जुन की बहन की सगाई के दौरान इकबाल भी अर्जुन के घर पर मौजूद था, जबकि पुलिस कमिश्नर को गिरफ्तार कर रही थी। अर्जुन जानता है कि यह उसके पिता के खिलाफ एक साजिश है और वह लापता आतंकवादी को खोजने और अपने पिता की गरिमा को बहाल करने की साजिश के पीछे के लोगों को पकड़ने के लिए निकल पड़ता है। इस बीच इकबाल बिना किसी सुराग के अर्जुन का घर छोड़ देता है। इससे अर्जुन को इकबाल पर शक होता है और वह कश्मीर चला जाता है। वह वहां एक आतंकवादी हमले से बच गया और उसने पाया कि इकबाल उस समूह का नेता है जिसने उस पर हमला किया था। इकबाल अर्जुन को बताता है कि वह एक देशभक्त आर्मी कैप्टन से आतंकवादी क्यों बना। इकबाल का एक परिवार और पत्नी थी जिसे वह किसी भी चीज़ से ज़्यादा प्यार करता था। हालांकि उसने उन्हें अपने गांव में एक सांप्रदायिक दंगे में खो दिया और एक सांप्रदायिक नेता शाह आलम ओमपुरी उसे सैकड़ों युवाओं के साथ ले गया ताकि उन्हें नष्ट करने वाले लोगों के खिलाफ लड़ने के लिए तैयार किया जा सके। उनका गांव धीरे धीरे इकबाल देशद्रोही और अंततः एक आतंकवादी समूह का नेता बन जाता है।
इकबाल की कहानी सुनने के बाद अर्जुन ने उसे समझाया कि यह सब इकबाल को आतंकवादी बनाने की साजिश है, क्योंकि वह भारतीय सेना में सेवारत विस्फोटकों का विशेषज्ञ था और अपने देश और अपने लोगों को नष्ट करने के लिए विस्फोटक बनाने के लिए अपने कौशल का उपयोग करने के लिए इकबाल अंत में अर्जुन को मदद की पेशकश में समझता है और स्वीकार करता है। यह सुनने के बाद कि इकबाल ने उसे छोड़ दिया है, शाह आलम ने अपने अपराध साथी स्वामी जी को सूचित किया। स्वामी जी अजय के घर जाते हैं और चुप ना रहने पर उसके परिवार को ख़त्म करने की धमकी देते हैं। स्वामी और आलम भी इकबाल को मारने के लिए उसकी तलाश कर रहे हैं, क्योंकि वह उनके खिलाफ सबूत बनने जा रहा है। अंत में जब कमिश्नर को अपराधी घोषित किया जाने वाला होता है, अर्जुन बहुत खून खराबे के बाद इकबाल को अदालत में लाता है। अर्जुन न्यायाधीश को स्पष्ट करता है कि यह स्वामी जी और आलम जैसे लोग हैं जो असली देशद्रोही हैं, जो इकबाल जैसे निर्दोष लोगों में से आतंकवादी पैदा करते हैं। इकबाल आलम और स्वामी जी के खिलाफ उसे सबूत देता है। इस प्रकार अदालत इकबाल और आयुक्त को निर्दोष घोषित करती है और उन्हें रिहा कर देती है। आलम को गिरफ्तार कर लिया गया। हालांकि स्वामी जी ने यह कहते हुए देने से इनकार कर दिया कि अगर उन्हें गिरफ्तार किया गया तो उनके अनुयायी हंगामा करेंगे। हालांकि अर्जुन ने अपने मीडिया मित्रों की मदद से एक राष्ट्रीय चैनल पर अदालत की पूरी कार्रवाई का सीधा प्रसारण किया, इसलिए स्वामी जी का खुलासा किया उनके अनुयायियों के लिए वास्तविक प्रकृति। उनके अपने अनुयायियों ने उन्हें पीट पीट कर मार डाला। अर्जुन ने अपने पिता का गौरव लौटाकर अपना मिशन पूरा किया। ढालना Sunny Deol अर्जुन यू के सिंह के रूप में, सुष्मिता सेन आरती के रूप में, मिलिंद गुनाजी इकबाल खान के रूप में, ओमपुरी शाह आलम के रूप में, मोहन आगाशे स्वामी सत्यानंद के रूप में, गोविंद नामदेव केंद्रीय मंत्री के रूप में, अनुपम खेर पुलिस कमिश्नर उदय सिंह के रूप में, दीना पाठक अर्जुन दादी के रूप में, लक्ष्मीकांत बेंद्रे के रूप लक्ष्मीकांत बेंद्रे, बीरू कृष्णन, टीकू तलसानिया अखबार के संपादक के रूप में। गीत संगीत सभी गाने आनंद बख्शी के गीतों के साथ आगोश बैंड द्वारा रचित हैं। गाना नंबर एक मैं कुड़ी अनजानी, इस गाने के गायकार हेमा सरदेसाई हैं और इस गाने के गीतकार आनंद बख्शी हैं। गाना नंबर दो तेरे प्यार में, इस गाने के गायकार शंकर महादेवन और हेमा सरदेसाई हैं और इस गाने को आनंद बख्शी ने लिखा है। गाना नंबर तीन पहली पहली बार, इस गाने के गायकार अनुराधा श्री राम और गोपाल राय हैं और इस गाने के गीतकार महबूब हैं। गाना नंबर चार, कोई देख रहा, इस गाने के गायकार उदित नारायण और कविता कृष्णमूर्ति हैं और इस गाने के गीतकार रविंद्र लाल रावल हैं। गाना नंबर पाँच, जोर देखो, इस गाने के गायकार गोपाल राय हैं और इस गाने के गीतकार शालीन शर्मा हैं। गाना नंबर छः, गम ना करो, इस गाने के गायकार सोनू निगम और कविता कृष्णमूर्ति हैं और इस गाने के गीतकार आनंद बख्शी हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको ज़ोर मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। ज़ोर फिल्म, ज़ोर अनुवाद ताकत, विवेक कुमार द्वारा निर्मित और संगीत सिवन द्वारा निर्देशित उन्नीस सौ अट्ठानवे की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन फिल्म है। इसमें Sunny Deol, Sushmita Sen, मिलिंद गुनाजी और ओमपुरी हैं। तेरह फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे को नाटकीय रूप से रिलीज हुई। यह एक व्यावसायिक विफलता थी। निर्देशक संगीत सिवन द्वारा लिखित एन महाराजन, कहानी पटकथा संजय मासूम, संवाद द्वारा निर्मित विवेक कुमार, अभिनीत Sunny Deol, Sushmita Sen, मिलिंद गुनाजी, ओमपुरी, छायांकन जीवा द्वारा संपादित ए श्रीकर प्रसाद, संगीत दिया है गाने Aghosh band, background score Vidyasagar, production company Vicky films द्वारा वितरित ईरोज एंटरटेनमेंट। रिलीज की तारीख तेरह फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे, भारत। कार्यकारी समय एक सौ पचपन मिनट। देश भारत, भाषा हिंदी। बॉक्स ऑफिस पंद्रह करोड़, दो हज़ार बीस में सत्तावन करोड़ या यूएस डॉलर सात पॉइंट दो मिलियन के बराबर। कथानक जोर निर्दोष लोगों को माफिया और राजनेताओं द्वारा लक्षित किया जा रहा है ताकि उन्हें आतंकवादी बना दिया जा सके। अर्जुन Sunny Deol एक photo journalist, police commissioner Anupam Kher का इकलौता बेटा है और अपनी माँ, छोटी बहन और दादी के साथ खुश है। वह आरती Sushmita Sen से मिलता है, जो एक छोटे दैनिक में एक लो प्रोफाइल रिपोर्टर है जो एक प्रसिद्ध रिपोर्टर के रूप में नाम बनाना चाहती है और दोनों प्यार में पड़ जाते हैं।
दोनों शादी करने का फैसला करते हैं, लेकिन एक समस्या है। अर्जुन आरती से कहता है कि उन्हें शादी करने से पहले अपने करीबी दोस्त इकबाल मिलिंद गुनाजी को, जो एक पूर्व सेना कप्तान विस्फोटक विशेषज्ञ से अनुमोदन की प्रतीक्षा करनी होगी। इस बीच अर्जुन के पिता पर एक अज्ञात आतंकवादी को छोड़ देने और देशद्रोही घोषित करने का आरोप लगाया जाता है। अर्जुन की बहन की सगाई के दौरान इकबाल भी अर्जुन के घर पर मौजूद था, जबकि पुलिस कमिश्नर को गिरफ्तार कर रही थी। अर्जुन जानता है कि यह उसके पिता के खिलाफ एक साजिश है और वह लापता आतंकवादी को खोजने और अपने पिता की गरिमा को बहाल करने की साजिश के पीछे के लोगों को पकड़ने के लिए निकल पड़ता है। इस बीच इकबाल बिना किसी सुराग के अर्जुन का घर छोड़ देता है। इससे अर्जुन को इकबाल पर शक होता है और वह कश्मीर चला जाता है। वह वहाँ एक आतंकवादी हमले से बच गया और उसने पाया कि इकबाल उस समूह का नेता है जिसने उस पर हमला किया था। इकबाल अर्जुन को बताता है कि वह एक देशभक्त आर्मी कैप्टन से आतंकवादी क्यों बना। इकबाल का एक परिवार और पत्नी थी जिसे वह किसी भी चीज़ से ज़्यादा प्यार करता था। हालांकि उसने उन्हें अपने गांव में एक सांप्रदायिक दंगे में खो दिया और एक सांप्रदायिक नेता शाह आलम ओमपुरी उसे सैकड़ों युवाओं के साथ ले गया ताकि उन्हें नष्ट करने वाले लोगों के खिलाफ लड़ने के लिए तैयार किया जा सके। उनका गांव धीरे धीरे इकबाल देशद्रोही और अंततः एक आतंकवादी समूह का नेता बन जाता है। इकबाल की कहानी सुनने के बाद अर्जुन ने उसे समझाया कि यह सब इकबाल को आतंकवादी बनाने की साजिश है, क्योंकि वह भारतीय सेना में सेवारत विस्फोटकों का विशेषज्ञ था और अपने देश और अपने लोगों को नष्ट करने के लिए विस्फोटक बनाने के लिए अपने कौशल का उपयोग करने के लिए इकबाल अंत में अर्जुन को मदद की पेशकश में समझता है और स्वीकार करता है। यह सुनने के बाद कि इकबाल ने उसे छोड़ दिया है, शाह आलम ने अपने अपराध साथी स्वामी जी को सूचित किया। स्वामी जी अजय के घर जाते हैं और चुप न रहने पर उसके परिवार को ख़त्म करने की धमकी देते हैं। स्वामी और आलम भी इकबाल को मारने के लिए उसकी तलाश कर रहे हैं क्योंकि वह उनके खिलाफ सबूत बनने जा रहा है। अंत में जब कमिश्नर को अपराधी घोषित किया जाने वाला होता है, अर्जुन बहुत खून खराबे के बाद इकबाल को अदालत में लाता है। अर्जुन न्यायाधीश को स्पष्ट करता है कि यह स्वामी जी और आलम जैसे लोग हैं जो असली देशद्रोही हैं, जो इकबाल जैसे निर्दोष लोगों में से आतंकवादी पैदा करते हैं। इकबाल आलम और स्वामी जी के खिलाफ उसे सबूत देता है। इस प्रकार अदालत इकबाल और आयुक्त को निर्दोष घोषित करती है और उन्हें रिहा कर देती है। आलम को गिरफ्तार कर लिया गया। हालांकि स्वामी जी ने यह कहते हुए देने से इनकार कर दिया कि अगर उन्हें गिरफ्तार किया गया तो उनके अनुयायी हंगामा करेंगे। हालांकि अर्जुन ने अपने मीडिया मित्रों की मदद से एक राष्ट्रीय चैनल पर अदालत की पूरी कार्रवाई का सीधा प्रसारण किया, इसलिए स्वामी जी का खुलासा किया उनके अनुयायियों के लिए वास्तविक प्रकृति। उनके अपने अनुयायियों ने उन्हें पीट पीट कर मार डाला। अर्जुन ने अपने पिता का गौरव लौटाकर अपना मिशन पूरा किया। ढालना Sunny Deol अर्जुन यू के सिंह के रूप में, सुष्मिता सेन आरती के रूप में, मिलिंद गुनाजी इकबाल खान के रूप में, ओमपुरी शाह आलम के रूप में, मोहन आगाशे स्वामी सत्यानंद के रूप में, गोविंद नामदेव केंद्रीय मंत्री के रूप में, अनुपम खेर पुलिस कमिश्नर उदय सिंह के रूप में, दीना पाठक अर्जुन दादी के रूप में, लक्ष्मीकांत बेंद्रे के रूप लक्ष्मीकांत बेंद्रे, बीरू कृष्णन, टीकू तलसानिया अखबार के संपादक के रूप में। गीत संगीत सभी गाने आनंद बख्शी के गीतों के साथ आगोश बैंड द्वारा रचित हैं। गाना नंबर एक मैं कुड़ी अनजानी, इस गाने के गायकार हेमा सरदेसाई हैं और इस गाने के गीतकार आनंद बख्शी हैं। गाना नंबर दो तेरे प्यार में, इस गाने के गायकार शंकर महादेवन और हेमा सरदेसाई हैं और इस गाने को आनंद बख्शी ने लिखा है। गाना नंबर तीन पहली पहली बार, इस गाने के गायकार अनुराधा श्रीराम और गोपाल राय हैं और इस गाने के गीतकार महबूब हैं। गाना नंबर चार कोई देख रहा, इस गाने के गायकार उदित नारायण और कविता कृष्णमूर्ति हैं और इस गाने के गीतकार रविंदर लाल रावल हैं। गाना नंबर पाँच जोर देखो, इस गाने के गायकार गोपाल राय हैं और इस गाने के गीतकार शालीन शर्मा हैं। गाना नंबर छः गम ना करो, इस गाने के गायकार सोनू निगम और कविता कृष्णमूर्ति हैं और इस गाने के गीतकार आनंद बख्शी हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।